Good evening all of you, very very good evening. स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite channel new light NEET पर। Yes Ravi, very good evening. Yes Nilanjana, very good evening. Yes Sujata, yes future doctor Ajit Kumar, yes Akhilesh Dwivedi, yes Ankita Singh, yes Lavkush Kumar, good evening. Yes Shailendra Singh ji, very good evening. Good evening all of you. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे all India full syllabus test और इसका आज 38 टेस्ट था। कैसा हुआ आप सबका टेस्ट? बायो कैसा हुआ? बायो पेपर कैसा था? Yes Radhe Radhe Ravi ji, yes Abhishek Pushkar, yes Ratan Kumar, very good evening. Okay Ratan, very good evening, बहुत अच्छा। Yes Ashok, very good evening. Yes Sandhya, very good evening. Okay Ankita, आज लेंदी था, चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Yes Abhay, very good evening. Okay Suraj, चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं हम लोग। और ये सेशन है इस मिशन के तहत अब पढ़ने का अधिकार सबको और डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको, और ये मिशन है my mentor doctor SP Singh sir का। तो आइए इस मिशन को पूरा करने के लिए सेशन शुरुआत करते हैं। और मेरे साथ इस सेशन में है doctor Manish Gupta sir, doctor Alice sir और अब्दुल सर। चलिए, और FST 38 full syllabus test. तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, the Krebs cycle occurs in which organism? किस ऑर्गेनिज्म में क्रेब्स साइकिल प्रेजेंट है? Nostoc, Euglena, Sphagnum, sea cucumber और पाइनस, ये एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। क्या आंसर होना चाहिए इसका? इसका आंसर क्या होना चाहिए? Yes yes Shrikant, correct. तो यहाँ पर नॉस्टॉक क्रेब्स साइकिल किस में होगी? क्रेब्स साइकिल यूकैरियोटिक, जहां पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है। यूकैरियोटिक में होगी जहां पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है। क्रेब्स साइकिल कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। और ये कैसा है? ये प्रोकैरियोटिक सेल। नॉस्टॉक, एनाबीना, ये क्या है? Blue green algae, prokaryotic cell. तो बाकी जो दिए हुए हैं ये एग्जाम्पल्स, ये eukaryotic, Euglena, Sphagnum, sea cucumber and Pinus. तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए था? Fourth, B C D and E. Yes, A को छोड़ करके बाकी सारे ही सही हैं, correct. Sphagnum, Sphagnum is example of, Sphagnum किसका एग्जाम्पल है? स्फैग्नम किसका एग्जाम्पल है?
Sphagnum is example of, yes, peat moss, bog moss, bryophyta, correct. ये ब्रायोफाइटा, ये ब्रायोफाइट्स। और सी कुकुम्बर ये किसका है? सी कुकुम्बर का दूसरा नाम क्या होगा और ये किस फाइलम का मेंबर है? सी कुकुम्बर का नाम क्या होगा और किस फाइलम का मेंबर है? Yes Varnika, yes Ravi, correct. Yes Cucumaria, correct Pushpendra, yes Echinodermata, correct. Pinus सबको पता ही है, जिम्नोस्पर्म। तो ये सारे के सारे कैसे हैं? Eukaryotic. 101st is fourth. The vital capacity plus residual volume are, vital capacity plus residual volume, ये क्या होगा? 102 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? 102 का yes, yes, total lung capacity, correct, correct, yes, value भी सही है, 5800 ml। Residual volume, volume of the air remaining in the lungs after forceful expiration या आफ्टर नॉर्मल एक्सपायरेशन, क्या सही है? Air remaining in the lungs after forceful expiration या आफ्टर नॉर्मल एक्सपायरेशन, क्या सही है? Yes, correct, good, correct. तो फोर्सफुल एक्सपायरेशन के बाद जो बचा रहेगा वो रेसिडुअल वॉल्यूम, और फोर्सफुल एक्सपायरेशन के बाद जो मैक्सिमम एयर हम लोग ब्रीद इन कर सकते हैं वो क्या है? वो वाइटल कैपेसिटी। और वाइटल कैपेसिटी की वैल्यू कितनी होगी? वाइटल कैपेसिटी की वैल्यू कितनी होगी? वाइटल कैपेसिटी की वैल्यू कितनी है? Yes, FRC normal, correct Ravi, yes, 4600 ml, correct, 4600 ml, correct. Next question, in mesophyll cells of C4 plant which event takes place? Mesophyll cells of C4 plant, C4 plant के mesophyll cells में कौन सा इवेंट होगा? Activity of PEPcase, carbon dioxide fixation, formation of oxaloacetic acid. Question number 103, 103 का correct answer, yes, correct, correct. 103 में मीजोफिल सेल्स में एंजाइम कौन सा है? पेपकेज, कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन भी करेगा और फर्स्ट प्रोडक्ट क्या बनता है? Oxalo acetic acid. तो करेक्ट आंसर हुआ ऑल। और ये oxalo acetic acid bundle sheath cells में किस फॉर्म में ट्रांसफर होता है? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जब बंडल शीथ सेल में ट्रांसपोर्ट होगा तो किस फॉर्म में होगा? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जब बंडल शीथ सेल में पहुंचेगा तो किस फॉर्म में? Yes Varnika, good, aspartic acid या malic acid, correct, correct.
Next, in laboratory a scientist working on culture of human cells at 6 AM morning 5000 cells are present in culture medium. 5000 cells present हैं सुबह 6 बजे, and at 6 PM on same day he see how many human cells in the culture medium. Answer क्या होना चाहिए इसका? 104। Correct answer will be yes, good. Correct Shining Star, correct Varnika, yes Pushpendra, yes Abhay, yes Ravi, yes. तो सेम 5000 सेल्स का 5000 सेल्स ही बना रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन सेल साइकिल का ड्यूरेशन कितना होता है? ह्यूमन सेल साइकिल का ड्यूरेशन कितना है? सेल साइकिल का ड्यूरेशन यस 24 आवर्स, करेक्ट। तो 24 आवर्स में ये डबल होना चाहिए था, बट यहाँ पे 12 घंटे हुए, सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे 12 घंटे। तो 12 घंटे में number of cells will remain same 5000। Combined total of the species of fishes, amphibian, reptiles and mammals will be less than the species of, किससे कम होंगी ये? फिशेज, एम्फीबियन, रेप्टाइल्स और मैमल्स, ये किससे कम है? किससे कम है ये? Yes, fungi, correct. Fungi is more than farm, correct. Next, phenotype of an organism is the result of, phenotype, phenotype मतलब दर्श रूप जो दिखाई देगा। Phenotype of an organism is the result of cytoplasmic effects and nutrition, environmental changes and sexual dimorphism, genotype and environment interactions. क्या सही है? Question number 106, yes 106 का correct answer, yes correct Yuki, yes Pushpendra, B नहीं सी, सी जीनोटाइप, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो डिसाइड करेगा फिनोटाइप और एनवायरमेंटल इंटरेक्शंस भी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए था? Third, 106 is third. Next question, which of the following statement is correct for TMV and bacteriophage? तो TMV क्या है? Tobacco mosaic virus. It is a type of heterotrophic organism, it is a type of connecting link, a type of protist, a type of bacteria. क्या सही है? Question number 107, yes correct, it is a connecting link. और कनेक्टिंग लिंक किसके बीच में? लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में, living and non living, living and non living के बीच में ये connecting link. Tobacco mosaic virus ये क्या है? ये प्लांट वायरस है। तो इसका जीनोम क्या होना चाहिए? प्लांट वायरस का जीनोम, TMV का जीनोम क्या होना चाहिए? जीनोम इसका किसका बना हुआ है? टोबैको मोज़ेक वायरस का जीनोम किसका बना हुआ है?
Yes, good, correct, single stranded RNA, correct. तो ये क्या है? ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, करेक्ट। और बैक्टीरियोफेज का यूजुअली अगर पूछा जाए, यूजुअली क्या होगा? बैक्टीरियोफेज में यूजुअली जीनोम किसका बना हुआ है? बैक्टीरियोफेज में जीनोम यूजुअली किसका बना हुआ है? Yes, correct Varnika, yes Nilanjana, yes Ravi, correct, correct. तो ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, करेक्ट, यहाँ पर double stranded DNA. Next question, which type of the following is correct match? यहाँ पर करेक्ट मैच क्या है? Lymph colourless fluid, single circulation, bird incomplete double circulation, mammals double circulation, fishes. यहाँ पर करेक्ट मैच पूछा गया। Question number 108, yes correct, correct. तो लिम्फ is colourless fluid, ये सही है। और लिम्फ के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं, it is a tissue fluid, tissue fluid. इसका फंक्शन क्या है? ये ट्रांसपोर्ट में हेल्प करेगा, ट्रांसपोर्ट में हेल्प करेगा। और इसके क्या फंक्शंस होंगे? और इसके क्या फंक्शंस हैं? इम्यूनिटी से रिलेटेड है, इम्यूनिटी से रिलेटेड है। और क्या फंक्शन होगा इसका? ट्रांसपोर्ट, इम्यूनिटी, और फंक्शन क्या होना चाहिए? Yes, interstitial fluid, tissue fluid, yes. तो ये फ्लूइड वॉल्यूम को मेंटेन रखेगा, फ्लूइड वॉल्यूम को मेंटेन रखेगा। जो बचा हुआ एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है इसको वेनस फ्लूइड में ये ट्रांसफर करेगा, मिडिल मैन की तरह काम करेगा, मिडिल मैन की तरह काम करेगा। और यहाँ पर सिंगल सर्कुलेशन बर्ड, बर्ड में कैसा होना चाहिए? बर्ड में सर्कुलेशन कैसा होना चाहिए? सिंगल सर्कुलेशन या डबल सर्कुलेशन या इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन? बर्ड में कैसा? बर्ड में कैसा? यस, बर्ड्स में डबल सर्कुलेशन, मैमल्स में double circulation, complete double circulation. और फिशेज में कैसा है? Single circulation, single circulation. और फिशेज में हार्ट में कैसा ब्लड होगा? प्योर और इम्प्योर या mix? Pure blood, impure blood या मिक्स ब्लड? कौन सा ब्लड फिशेज में? Yes, correct, impure, venous, deoxygenated blood, correct. तो इसीलिए इसको वेनस सर्कुलेशन भी बोलेंगे, वेनस सर्कुलेशन और deoxygenated blood, correct. Given below are two statements. The testes are situated outside the abdominal cavity within a pouch called antrum. Each testis has about 500 compartments called testicular lobules. क्या सही है यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर 109, 109 का Yes, both are incorrect, both are incorrect. और दोनों इनकरेक्ट क्यों हैं? क्योंकि यहाँ पर क्या होना चाहिए था? 250, और एंट्रम की जगह यहाँ पर क्या होना चाहिए था? स्क्रोटम। एंट्रम कहाँ पे प्रेजेंट है? Antrum is present in, antrum कहाँ पर प्रेजेंट है? एंट्रम कहाँ पढ़ा है आप लोगों ने? एंट्रम कहाँ पर है? Antrum is a cavity present in, yes correct, tertiary follicle में, correct correct, fluid filled cavity present in tertiary follicle. और 250 जो कंपार्टमेंट्स हैं, तो यहाँ पर सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल्स 1 2 3, तो मिनिमम टू मैक्सिमम नंबर कितना होगा सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल्स का in each testis? Minimum to maximum in each testis seminiferous tubules का नंबर क्या होगा अगर ईच टेस्टिस में पूछा जाए? Minimum to maximum number of seminiferous tubules. Yes, let's crack NEET, correct, 250 से 750, करेक्ट, क्योंकि एक में कितने, 1 से 3 हो सकते हैं, तो अगर एक मान लिया जाए तो 250 और 3 माना जाए तो 750, तो मिनिमम से मैक्सिमम कितना हुआ? 250 से 750 seminiferous tubules in each testis. Which one of the following is odd for female reproductive structure in flowering plant? Female reproductive structure के में क्या ऑड है फ्लावरिंग प्लांट के रिस्पेक्ट में? ओवरी, स्टाइल, स्टिग्मा, एंथर, क्या सही है? Yes, anther. Anther किसका पार्ट है? एंथर मेल रिप्रोडक्टिव, जहां पर जनरेटिव पार्ट है, ये जनरेटिव पार्ट, यहाँ पर पॉलन ग्रेन्स का फॉर्मेशन होगा, जनरेटिव पार्ट, ये फिलामेंट। तो यूजुअली एंजियोस्पर्म्स में जो एंथर है, यूजुअली एंजियोस्पर्म्स में जो एंथर है वो कैसा है? यूजुअली एंजियोस्पर्म्स का एंथर कैसा होगा? Bilobed, dithecous, tetrasporangiate. True और फॉल्स? डाइथीकस, टेट्रास्पोरेंजिएट, ट्रू या फॉल्स, क्या सही है? Usually bilobe, dithecous and tetrasporangiate, yes correct, तो ये सारे ही सही है। Next, given below are two statements. Variation are very important for the process of evolution. Meiosis also increases the genetic variability in the population of organisms from one generation to the next. क्या सही है? क्वेश्चन नंबर 111, 111 का करेक्ट आंसर, यस करेक्ट। तो variation are very important for the process of evolution. Evolution के लिए क्या चाहिए? चेंज। और चेंज कहाँ से आएगा? Meiosis also increases the genetic variability in the population of organisms from one generation to the next. और मियोसिस कैसे करती है? मियोसिस किस तरह से रिस्पॉन्सिबल है जेनेटिक वेरिएबिलिटी के लिए? मियोसिस किस तरह से रिस्पॉन्सिबल है जेनेटिक वेरिएबिलिटी के लिए? कौन सा प्रोसेस होगा मियोसिस में?
कौन सा process? Yes, genetic recombination, crossing over, correct. और रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन किसका? क्रोमोसोम्स का, और गैमेट्स का फर्टिलाइजेशन, ये भी रैंडम प्रोसेस। तो ये सारे चीज़ें हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं वेरिएशन के लिए। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही है। 111 का correct answer, both statement 1 and statement 2 are correct. आप लोगों ने एकदम सही बताया। Next question, select the correct statement for the flagella. Flagella के लिए क्या सही है? It is involved in motility, it is membrane bound cell organelle, it is related with eukaryotes. क्या सही है? क्या सही है यहाँ पर? Yes, all are correct. Yes, D, all are correct. It is involved in motility, it is membrane bound cell organelle और रिलेटेड विद यूकैरियोटिक। ये यूकैरियोटिक फ्लैजिला की बात हो रही है। तो यूकैरियोटिक फ्लैजिला की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अरेंजमेंट क्या होगा? 9 + 0 या 9 + 2 या सिंगल स्टैंडर्ड? क्या सही है? क्या सही है अगर यूकैरियोटिक फ्लैजिला की बात की जाए? यस करेक्ट, 9 + 2। और 9 + 0 किस में? सेंट्रियोल में, बेसल बॉडी में या सीलिया में? सेंट्रियोल, बेसल बॉडी या cilia? 9 + 0, 9 + 0 is present in, yes Varnika, very good, correct. Centriole नहीं, सिर्फ सेंट्रियोल और बेसल बॉडी, सेंट्रियोल और बेसल बॉडी। सीलिया और फ्लैजिला में 9 + 2, correct. Next, select the incorrect statement for the ribosomes. Ribosome के लिए कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है? Related with protein synthesis, it is semi autonomous organelle, it is present in some cell organelle. क्या सही है यहाँ पर? Related with protein synthesis, it is semi autonomous organelle या present in some cell organelle. क्या सही है यहाँ पर? 113, yes, incorrect statement for ribosome. तो राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस से रिलेटेड है, सही है। Present in some cell organelle, इसीलिए इसको बोला जाता है organelle within an organelle, organelle within an organelle, क्योंकि ये ऑर्गेनेल खुद है और ऑर्गेनेल के अंदर प्रेजेंट है। और कौन से ऑर्गेनेल है जिसमें ये प्रेजेंट है? With in an organelle. कौन से ऑर्गेनेल है जिसमें ये प्रेजेंट है? यूकैरियोटिक के कौन से ऑर्गेनेल जिसमें ये प्रेजेंट है? यस, माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। और कौन सा वाला, 70S वाला या 80S वाला? माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट कौन सा है, 70S या 80S?
Yes, correct. Varnika, Nilanjana, Pushpendra, correct. 70S, correct, 70S। तो यूकैरियोटिक में कौन से 70S भी होगा और 80S भी। तो यहाँ पर semi autonomous organelle, semi autonomous कौन से हैं? Chloroplast and mitochondria. और इनको सेमी ऑटोनॉमस क्यों बोला जाता है? क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया को सेमी ऑटोनॉमस क्यों? क्योंकि ये प्रोटीन सिंथेसिस भी करते हैं, अपना आरएनए भी है, अपना डीएनए भी है, लेकिन जो मेजर प्रोटीन्स हैं वो किसके कंट्रोल में है? वो न्यूक्लियस के कंट्रोल में है, इसीलिए सेमी ऑटोनॉमस, स्वतंत्र है बट पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं। Next, select the incorrect match for secondary metabolites. Incorrect match क्या होगा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का? Carotenoids, pigments, curcumin, toxin, codeine alkaloids, concanavalin A, lectins. 114। Yes, good. Curcumin, curcumin क्या है? करक्यूमिन क्या है? कैरोटिनॉइड्स, पिगमेंट सही है, कोडीन एल्कलॉइड्स हैं सही है, कॉन्केनावैलिन ए, लैक्टेंस सही दिया हुआ है। करक्यूमिन की कैटेगरी क्या होगी? Yes, it is a drug, correct. और टॉक्सिन्स में कौन से आएंगे? टॉक्सिन्स में कौन से आएंगे? करक्यूमिन जो है ये एंटी कैंसरस भी है और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है, और टर्मरिक से ऑब्टेंड होती है, हल्दी से, टर्मरिक से। Yes, abrin and ricin, correct, good. Abrin and ricin. तो ये सारे क्या हैं? Secondary metabolites. तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के लिए अगर पूछा जाए कि secondary metabolites have known roles, तो ये सही होगा या गलत? Secondary metabolites have known roles, known roles, इनके आइडेंटिफाइबल फंक्शन है, नोन रोल है इनका सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का, सही या गलत? यस, आज विक्रम सर ने दम लगा दिया पूरा, करेक्ट, यस यस, तो ये फॉल्स, करेक्ट, इनका कोई नोन रोल नहीं है, no identifiable function like primary metabolites. Select the incorrect match. Coenzyme, organic compound, NADP, vitamin niacin, NAD prosthetic group and zinc is a cofactor. क्या सही है? क्वेश्चन नंबर 115, 115 में कौन सा incorrect match? Yes, correct, third. NADP, NADP क्या है? कोएंजाइम है और इसमें एसेंशियल कंपोनेंट क्या होगा? नियासिन। कोएंजाइम ये भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है लेकिन ये ट्रांजिएंटली बाउंड है। जिंक ये कोफैक्टर, मेटल आयंस, और NAD ये प्रोस्थेटिक ग्रुप नहीं। यहाँ पर क्या होना चाहिए था? या तो NAD को कोएंजाइम बताते हैं या फिर इसका एसेंशियल कंपोनेंट बताते हैं विटामिन जो कि नियासिन है। तो correct answer according to the question is third. Yes, correct, heme is prosthetic group, correct. तो जिंक किस एंजाइम के लिए कोफैक्टर का काम करेगा?
Zinc किस एंजाइम के लिए कोफैक्टर का काम करेगा? Yes Suraj, correct. Vikram sir एक एक लाइन को कवर करते हैं, बहुत अच्छा पेपर बनाते हैं, good. Yes, carboxypeptidase, correct. Yes, correct. And alcohol dehydrogenase also. Select the incorrect match for factors affecting photosynthesis. Photosynthesis को जो अफेक्ट करते हैं फैक्टर्स इनकरेक्ट मैच उनके लिए क्या होगा? Sunlight external factor, amount of chlorophyll external factor, age and orientation of leaves internal factor, या temperature external factor. Question number 116 क्या सही है? Incorrect match. Yes Pushpendra, correct. B, amount of chlorophyll, it is internal factor, external factor गलत दिया हुआ है। सनलाइट एक्सटर्नल फैक्टर है, number, age, orientation of leaves ये सब इंटरनल नहीं, ये सब internal. Temperature external, incorrect match. Given below are two statements. In dicot leaf, the tissue between the upper and the lower epidermis is called the mesophyll. In dicot leaf, the vascular bundles are surrounded by a layer of thick-walled bundle sheath cells. क्या सही है? Yes, correct. Dicot leaf tissue between the upper and lower epidermis is called mesophyll. यहाँ पे जो ग्राउंड टिश्यू है उसको क्या बोलते हैं? Mesophyll. In dicot leaf, the vascular bundles are surrounded by a layer of thick walled bundle sheath cells. Correct. Mesophyll यहाँ पर डिफरेंशिएटेड होगी या अनडिफरेंशिएटेड? यहाँ पर डिफरेंशिएटेड या अनडिफरेंशिएटेड मीजोफिल, क्या सही है? Question number 117, differentiated mesophyll या undifferentiated? Yes, it is differentiated, correct. Differentiated किसमें? पैलिसेड और spongy, palisade and spongy. Next, select the incorrect match. Cartilage cell, chondrocyte, macrophage, areolar tissue, goblet cells, alimentary canal, plasma, collagen fiber are present in rows. क्या सही है?
Correct, select the incorrect match बताना है आपको। Yes correct. तो plasma, collagen fibre are present in rows, यहाँ पर फाइबर्स क्या होंगे? Absent. Blood is the example of connective tissue जिसमें फाइबर्स नहीं है। ब्लड एग्जाम्पल है कनेक्टिव टिश्यू का जिसमें फाइबर्स नहीं है, अदरवाइज कनेक्टिव टिश्यू में फाइबर्स जरूर होंगे। फाइबर के अलावा यहाँ पर क्या है? सेल, और सेल के अलावा एक कंपोनेंट और है कनेक्टिव टिश्यू का, वो क्या है? फाइबर, सेल और एक कंपोनेंट और एक कनेक्टिव टिश्यू का, वो क्या है? यस, क्या? Yes, collagen is most abundant. Yes Varnika, correct. Matrix, तो यहाँ पर मैट्रिक्स, मैट्रिक्स। और अगर इसकी मोस्ट अबंडेंट सेल पूछी जाए तो कौन सी होगी? अगर कनेक्टिव टिश्यू की मोस्ट अबंडेंट सेल पूछी जाए, सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाने वाली सेल कौन सी होगी? मोस्ट अबंडेंट सेल is कौन सी सेल है? Yes Ravi, correct. Yes Shrikant, yes, fibroblast, correct, fibroblast. Next, select the incorrect match. German naturalist Alexander von Humboldt, Stanford ecologist Paul Ehrlich, sociobiologist Edward Wilson, Rivet Popper hypothesis given by David Tilman. क्या सही है? Question number 119। Yes correct. तो रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस टिलमैन ने नहीं, किसने दी है? German naturalist Alexander von Humboldt सही है, Stanford ecologist Paul Ehrlich, sociobiologist Edward Wilson. यहां पर क्या होना चाहिए था? Yes correct, Paul Ehrlich, correct. Next, which of the following are step of recombinant DNA technology? कौन से स्टेप्स हैं recombinant? Isolation of DNA, fragmentation of DNA by restriction endonuclease and extraction of the desired product. Yes correct, correct. तो आइसोलेशन, then fragmentation, और फ्रेगमेंटेशन के बाद फिर क्या करेंगे? एक्सट्रैक्शन ऑफ the desired, ये लास्ट में extraction of desired product. Next, select the correct statement for isolation of genetic material DNA. Variety of enzymes are used. The RNA can be removed by treatment with ribonuclease. Proteins can be removed by treatment with protease. क्या सही है?
Isolation of genetic material DNA, yes. तो एंजाइम्स का यूज़ किया जाएगा सेल आइसोलेशन, जेनेटिक मटेरियल को आइसोलेट करने से पहले सेल वॉल डाइजेस्ट की जाएगी, तो उसके लिए फिर RNA can be removed, ribonuclease, protein, बाकी जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं उनको रिमूव किया जाएगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या, 121 is fourth. Next question, select the correct match. Agrobacterium vector, retrovirus vector, retrovirus is cancer causing agent. क्या सही है? Question number 122। Yes, यहाँ पर भी सारे ही सही दिए हुए। एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर है, रेट्रोवायरसेस वेक्टर है और रेट्रोवायरसेस कैंसर भी कॉज करते हैं, जैसे HIV। Agrobacterium किसके लिए वेक्टर का काम करेगा, प्लांट्स के लिए या एनिमल्स के लिए? प्लांट्स में अगर जीन ट्रांसफर करना होगा उसके लिए या एनिमल्स के लिए? Agrobacterium, Agrobacterium will, yes correct. तो ये प्लांट्स में यूज किया जाएगा और रेट्रोवायरसेस एनिमल्स में, करेक्ट। और कैंसर की मोस्ट फियर्ड प्रॉपर्टी क्या है? Most feared property of cancer, most feared property क्या होगी कैंसर की? Most feared property, yes, metastasis, correct, metastasis. Next, which one of the following are a type of enzyme? Beta galactosidase, lysozyme, protease. कौन से टाइप ऑफ एंजाइम है? Yes correct. तो प्रोटीएज ये प्रोटीन का डाइजेस्ट करेगा। लाइसोजाइम किसको डाइजेस्ट करेगा? लाइसोजाइम किसको डाइजेस्ट करेगा? Lysozyme is, yes correct, bactericidal है, bacterial cell wall, correct, good. Given below are two statements. The first restriction endonuclease HindD2, whose functioning depend on a specific DNA nucleotide sequence, was isolated and characterized 5 years later. Restriction enzyme and host organism are a type of key tools in recombinant DNA technology. क्या सही है? Yes, both are correct. First restriction endonuclease HindD2, और HindD2 का रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होगा? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या होगा HindD2 के लिए? 5 इयर्स लेटर करेक्टराइज किया गया था, इसीलिए इसे नाम दिया गया HindD2, जबकि ये पहला रिस्ट्रिक्शन एंजाइम था। Restriction enzyme and host organism are a type of key tools in recombinant DNA technology. Yes, GTC correct. HindD2 का palindromic sequence GTC GAC, correct. 5 prime to 3 prime.
तो यहाँ पे correct answer 124 is fourth. Both statements are correct. Next, select the correct statement for making of pest resistant plant. Pest resistant plant बनाने के लिए क्या इसकी जरूरत पड़ेगी? Transposons are used, nematode specific genes were introduced into the host plant by using agrobacterium, RNA interference technique are used, all. Yes, correct. तो RNA interference का यूज किया जाएगा, सही है। और नेमेटोड स्पेसिफिक जीन किसके थ्रू? एग्रोबैक्टीरियम के थ्रू। और ट्रांसपोसोन्स का यूज, ट्रांसपोसोन्स क्या है? ट्रांसपोसोन्स यहाँ पर क्या है? Transposons are yes, jumping genes, correct. और ये किसका सोर्स है? करेक्ट, जंपिंग जीन्स हैं ये। बारबरा मैकक्लिंटॉक ने सबसे पहले डिस्कवर किया था मेज में जंपिंग जीन्स। और ये किसका सोर्स है? इसका यूज़ क्या है यहाँ पर पेस्ट रेजिस्टेंट में? पेस्ट रेजिस्टेंस में क्या यूज़ है? Yes Varnika, good, correct. Yes Hafizur, correct. Yes Shrikant, correct. Source of double stranded RNA, source of double stranded RNA जो कि जरूरी होगा आरएनए इंटरफेरेंस के लिए, करेक्ट। तो I have covered my portion. Now further discussion will be carried by my fellow partner Doctor Manish Gupta sir. Welcome. Thank you all of you, thank you so much. You all are answering very well, keep it up. Bye, take care.
तो गुड इवनिंग फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद कर रहे होंगे एकदम झकास होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और पेपर अच्छे से दे रहे होंगे। <clears throat> तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है आज FLT test number है बेटा आपका 38, इसका डिस्कशन चल रहा है और उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोग अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। केमिस्ट्री का सेशन हो गया है, बायोलॉजी का चल रहा है, इसके बाद आपका फिजिक्स का होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एसर्शन एंड रीजन टाइप का क्वेश्चन है। Mango and papaya are a type of true fruits. In mango and papaya fruits thalamus also contribute for fruit formation.
तो मैंगो पपैया भाई ट्रू फ्रूट है, तो आपको पता है ट्रू फ्रूट वह फ्रूट होते हैं जिसमें ओनली ओवरी कंट्रीब्यूट करती है फ्रूट फॉर्मेशन में, ठीक है ना, तो सही है। तो भाई ओवरी कंट्रीब्यूट करती है तो थैलेमस तो आएगा नहीं, थैलेमस अगर कंट्रीब्यूट करने में आ जाए तो क्या हो जाएगा, फॉल्स फ्रूट, इसलिए assertion correct but reason is not correct, यानी फॉल्स हो जाएगा। अब बेटा यहाँ से कई क्वेश्चन और बनते हैं। पहला मेरा क्वेश्चन है कि जो फॉल्स फ्रूट है क्या उसमें ओवरी आएगा कि नहीं आएगा? फॉल्स फ्रूट में ओवरी का कंट्रीब्यूशन होगा कि नहीं होगा? Yes, very good, very good. तो कहते हैं कि यहाँ पे ओवरी और ओवरी के अलावा अगर कोई और पार्ट पार्टिसिपेट कर दे तो वो जो पार्टिसिपेटिंग के कारण क्या हो जाएगा, फॉल्स फ्रूट, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन एग्जाम्पल का आता है, तो कई सारे बच्चों ने दे दिया एग्जाम्पल, तो इसमें आ जाएगा बेटा एप्पल, स्ट्रॉबेरी एंड कैस्यू, ठीक है ना, एप्पल, स्ट्रॉबेरी एंड कैस्यू। अब बेटा आपका मैंगो, तो मैंगो जो है नाम है मैंजीफेरा इंडिका, फैमिली है एनाकार्डियासी। जरा इसका ऑर्डर बताइए, ऑर्डर ऑफ मैंगो, डाइकॉट होता है क्लास, फैमिली है एनाकार्डियासी, नाम है मैंजीफेरा इंडिका, पूछा जाता है कई बार। यस, सैपिनडेल्स। एक बार मैंगो तो ऐसे आया है। फिर इसके बाद आया है मैंगो एंड सिट्रस। मेरा काम है कि बायोलॉजी में अगर मैंगो कहीं है तो आपको आज जानना चाहिए। तो मैंगो एंड सिट्रस कहाँ आया है एक साथ, मैंगो एंड सिट्रस, ये ऑर्डर है मैंगो का। यस, मैंगो एंड सिट्रस में आता है पॉली एम्ब्रियोनी। पॉली एम्ब्रियोनी का मतलब होता है बेटा एक एम्ब्रियो के अलावा और भी, यानी मोर देन वन एम्ब्रियो, ठीक है ना। फिर mango and coconut, mango and coconut, mango and coconut, yes, ये बेटा ड्रूप फ्रूट के एग्जाम्पल होते हैं। ड्रूप फ्रूट की खासियत होती है जो आपका इंडोकार्प होता है स्टोनी होता है, सुपीरियर ओवरी मोनोकार्पेलरी, ये भी याद रखना चाहिए, ठीक है ना। तेरा कहानी मैंगो का। अब बेटा कहानी आता है आपका पपाया का, इसको भी मत बोलिए, पपाया भी प्यारा है।
तो पपाया एंड डेट पाम ये कहाँ पे एग्जाम्पल आते हैं? Papaya and date palm, yes, dioecious होते हैं, यानी मेल एंड फीमेल अलग अलग प्लांट पे होगा। इसके कारण से यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जीनोगैमी होगी, ठीक है। बाकी पपैया में सीड भी ज़्यादा होगा, हर कोई पपीता खाया तो जानता ही है। चलिए अगला question, which one of the following is correct statement for endosperm. Endosperm के बारे में कौन सी बात सही है? Product of double fertilization formed in both endospermic and non-endospermic seed. The cells of this tissue are filled with reserve food material and are used for nutrition of the developing embryo. तो भाई मटेरियल की तरह काम करता है, डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोडक्ट है, तो जब पहला तीसरा है तो ऑब्वियस सी बात है आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ। अब कहोगे सर आपने पहला तीसरा क्यों पढ़ा? एक्चुअली बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे वैसे तो होना नहीं चाहिए, कंफ्यूज हो जाता है ना कि नाम में लिखता है कि इंडोस्पर्मिक नॉन, तो लगता है कि इंडोस्पर्म है या यहाँ नहीं है, ठीक है ना। तो अगर कंफ्यूज होते तब भी आप कर ले जाते हैं। और मान लीजिए आपको पता है चाहे कोई भी सीड हो, चाहे इंडोस्पर्मिक हो चाहे नॉन इंडोस्पर्मिक हो, इंडोस्पर्म दोनों में होता है, बस बाद में अगर ख़त्म हो गया, ख़त्म होने के बाद नॉन इंडोस्पर्मिक और बचा रहा तो इंडोस्पर्मिक। डबल फर्टिलाइजेशन किसने दिया था? यस, नेवेस्चिन ने। डबल फर्टिलाइजेशन में दो इवेंट होते हैं, एक होता है सिनगैमी और एक होता है ट्रिपल फ्यूजन। बताइए कौन से इवेंट का रिजल्ट है इंडोस्पर्म? कौन से इवेंट का रिजल्ट है बेटा इंडोस्पर्म आपका, कौन से इवेंट का है? तो भाई ट्रिपल फ्यूजन, जहां पे एक मेल गैमीट दो पोलर न्यूक्लियाई मिलकर फ्यूज करेंगे और बनाएंगे प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस, और सेल जो होती है वो बदल जाती है प्राइमरी इंडोस्पर्म सेल। सिनगैमी में मेल गैमेट और आपका फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन होता है जायगोट, उसके बाद एम्ब्रियो। इंडोस्पर्म ज़्यादातर आपका जो इंडोस्पर्मिक सीड होते हैं मोनोकाट में होते हैं, मोस्टली इन मोनोकॉट।
ठीक है, एक ऐसा मोनोकाट बताइए जो आपके सिलेबस में है जो नॉन इंडोस्पर्मिक सीड दिखाता है। क्या बात है, आप लोग पहले से ही जवाब दे रहे हैं। ऑर्किड जो कि एक मोनोकॉट है, लेकिन इसके सीड कैसे होते हैं? Non endospermic. ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन आपके जो एनसीईआरटी में लिखा है मैं उसका डायग्राम एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है ना। ऑर्किड is a non, खाली ऑर्किड नहीं, बहुत सारे होंगे, लेकिन ऑर्किड आपके सिलेबस में है। The Indian Parliament has recently cleared the second amendment of the Indian Patent Bill that takes such issue into consideration, including patent term emergency provisions and research and development initiative. In 1977, an American company got patent right on basmati rice through US Patent and Trademark Office. तो देखिए, आपको पता है बायोपायरेसी, मल्टीनेशनल कंपनीज बिना बताए चोरी छुपे डकैती कर ले जाती हैं नेचुरल रिसोर्स का। साथ ही साथ हमारे जो नॉलेज है, मेडिसिनल है, जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, उसको चुरा के उस पर पेटेंट ग्रांट कर लेते हैं और कहते हैं इस पर हमारा अधिकार है, अधिकार जताना पेटेंट मतलब। इन सबसे बचने के लिए इंडियन पार्लियामेंट में सेकेंड अमेंडमेंट किया गया, मतलब बदलाव किया गया दूसरी बार, और इसमें इस इंडियन पेटेंट बिल में इंक्लूड किया गया कि भाई इमरजेंसी, यानी बहुत समय लगता था पेटेंट के लिए, अब आसानी से मिल जाता है। जो भी रिसर्च होना है, डेवलपमेंट इनिशिएटिव होना है, उसमें आप अपना जो भी खोज किए हैं उसको पेटेंट करा लें। अब बेटा कैसे पता चला, कहते हैं ना जले होंगे कभी दूध का, मतलब एक बार 1997 में बासमती राइस पे आपका पेटेंट करा लिया था अमेरिकन कंपनी ने, जो हार गया केस, अब इंडिया जीत गया है। तो 1997 था, इसलिए ये आपका गलत हो जाएगा 77। तो पहला सही, दूसरा गलत, आंसर हो जाएगा सेकंड। अब बेटा 1997, बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग जवाब मेरे मन में जो क्वेश्चन होता है पहले ही दे देते हो। यस, 1997 में ही एक ट्रांसजेनिक काउ रोजी बनाई गई थी, जिसका मिल्क नेचुरल गाय के तुलना में अच्छा होता है ह्यूमन बेबी के पिलाने के लिए। उसमें प्रोटीन ज़्यादा होता है 2.4 ग्राम पर लीटर, और साथ ही साथ अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन पाया जाता है। अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन, यार अल्फा जैसे शब्द दो तीन हैं, देखो लिख दे रहे हैं। अल्फा इंटरफेरॉन जो फेमस हैं, अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन जो पूछे जा सकते हैं, आप भी जानते हो, अल्फा एंटीट्रिप्सिन, कभी कभी आपका अल्फा अमाइलेज भी मिल जाता है, ये आप लोग का जिब्रेलिन्स इंडोस्पर्म तोड़ने के लिए। तो alpha interferon biological response modifier है, कैंसर ट्रीटमेंट में यूज करते हैं। ट्रांसजेनिक काउ रोजी 1997 2.4 ग्राम पर लीटर। और अल्फा 1 एंटीट्रिप्सिन बताइए साहब, यूज टू ट्रीट एम्फाइसेमा। ठीक है, चलिए इतने तो अल्फा याद ही रखिए गया। Select the correct match, tobacco budworm, army worm, beetles, mosquitoes. तो बेटा आपको पता है, आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि तीन ग्रुप होता है इंसेक्ट का, ऑर्डर है, पहली बात ध्यान रखना, लेपिडोप्टेरन्स, कॉलियोप्टेरन्स एंड डिप्टेरन्स। डिप्टेरन्स में आते हैं फ्लाइज एंड मॉस्किटो, कॉलियोप्टेरन में आते हैं बीटल्स, और लेपिडोप्टेरन में आते हैं tobacco budworm and army worm. A BT toxin के लिए अलग अलग ग्रुप कहाँ पे काम करता है? तो डिप्टेरन में tobacco budworm, army worm किस में आ गया बेटा? लेपिडोप्टेरन में तो गया, ये सही हो गया आपका कॉलियोप्टेरन बीटल। तो कई बार याद कर लीजिएगा, देखिए ये तो याद हो जाता है ना, ABC से करके, बीटल सी, ठीक है ना। Select the correct match, Tasmanian wolf, koala, bandicoot, spotted cuscus. Correct match बताइए, कौन मार्सुपियल है कौन प्लेसेंटल मैमल्स है, ये बताना है आपका। तो आपको पता है ये सारे किसके एग्जाम्पल बेटा? मार्सुपियल्स के हैं। तो मार्सुपियल खाली एक ही मैचिंग है, कोयला, ठीक है। ये बताइए मार्सुपियल्स आपस में कौन से एडाप्टेशन दिखाते हैं?
कौन सा इवोल्यूशन शो करते हैं? देखिए बेटा, इसमें कुछ ऐसे भी नाम जो स्पेशल नेम होते हैं वो ज़्यादातर मार्सुपियल्स को होते हैं, थोड़ा बहुत तो याद करना पड़ेगा। तो ये बेटा एडाप्टिव रेडिएशन है। अब देखिए वामिका, श्रीकांत, रवि, सभी लोगों ने कन्वर्जेंट बोला है, पहले सभी लोग सॉरी भरिए, कन्वर्जेंट गलत है आप, नहीं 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 नहीं, बहुत गलत जवाब दिया आप लोगों ने, नहीं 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 नहीं, ये ऐसे नहीं चलेगा। मैंने बोला नहीं सारे मार्सुपियल्स हैं, तो ऐसे देखो, ऐसे ध्यान दो। मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया है, तो पहली बात तो एडाप्टिव रेडिएशन एक आइसोलेटेड जियोग्राफिकल एरिया में होगा, एक पॉइंट से स्टार्ट होगा और इसके अलग अलग एरिया को फैल जाएगा। तो मान लीजिए मार्सुपियल अलग अलग ग्रुप में अलग अलग एरिया को फैल गए, तो ये एडाप्ट किए और रेडिएट कर गए, एडाप्टिव रेडिएशन है ये, खाली मार्सुपियल्स। अच्छा, इसी ऑस्ट्रेलिया में आपके और भी ग्रुप रहे होंगे, मान लो प्लेसेंटल मैमल रहे होंगे, तो प्लेसेंटल मैमल का भी जो ग्रुप रहा होगा एडाप्ट करके वो भी क्या किया होगा, फैला होगा। अब देखिए, तो ये पीला वाला मान लीजिए क्या हो गया, मार्सुपियल्स, और ये लाल वाला क्या हो गया, प्लेसेंटल मैमल। इंडिविजुअल देखोगे तो क्या कर रहे हैं, रेडिएट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो मार्सुपियल्स का ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है, एडाप्टिव रेडिएशन, प्लेसेंटल मैमल्स का ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है, एडाप्टिव रेडिएशन हो रहा है। लेकिन जब दोनों लाइनों को देखा गया, रेड और येलो को, तो दोनों एक साथ साथ चल रहे हैं और एक जगह जाके इकट्ठा हो रहे हैं। तो जब इन दोनों का करोगे तो ये क्या है आपस में, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन या पैरेलल, एक साथ चलते हैं। तो एक लाइन लिखी होगी कि जब किसी आइसोलेटेड जियोग्राफिकल एरिया में एक से ज़्यादा एडाप्टिव रेडिएशन होता है तो आपस में क्या कहलाते हैं, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन। उम्मीद करते हैं आप क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। इंडिविजुअल एडाप्टिव रेडिएशन मतलब जोड़ोगे, मैंने फिगर से भी समझा दिया आपको, पैरेलल जा रहा है, कन्वर्जेंट भी हो रहा है। भाई ये नाम एडाप्टिव रेडिएशन, कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट, ये एक्चुअली रे जो होती है ना, आपने पढ़ा होगा ऑप्टिक्स में, उसके आधार पर दी जाती है कि लाइन चार्ट कैसे जा रहा है। Evolution by natural selection in a true sense would have started when cellular form of life with difference in metabolic capability originated on earth. When more than one adaptive radiation appeared to have occurred in an isolated geographical area, One can call this convergent evolution. तो तभी मैंने बताया, तो ये सही हो गया कि एक आइसोलेटेड एरिया पे एक से ज़्यादा एडाप्टिव रेडिएशन आपस में क्या होगा बेटा, convergent. Natural selection true sense में जब हुआ कि जब एक पहली लाइफ फॉर्म आई तो बेटा आपका पहली जो लाइफ फॉर्म आया था वो क्या था, कीमो हेटेरोट्रॉफ। अब देखते हैं क्या इसमें नेचुरल सिलेक्शन हुआ। तो ये कीमो हेटेरोट्रॉफ जिस केमिकल को खाते थे, जाहिर सी बात जब इनकी जनसंख्या बड़ी होगी वो केमिकल खत्म हुआ होगा, तो इनके पास चांसेस था या तो केमिकल पे जो उस केमिकल को खा रहे थे उस पर ही डिपेंडेंट रहें और मर जाएं, या तो अपने आप को इवॉल्व कर लें। तब कुछ लोगों ने कहा कि हम खाना खुद बनाएंगे, तो कीमो ऑटोट्रॉफ आए, केमिकल की मदद से खाना बनाने लगे। अब भैया केमिकल की मदद से बना रहे हो तो वो भी कभी ना कभी ख़त्म होगा। जैसे हम लोग पहले केरोसिन ऑयल यूज करते थे, फिर देखिए धीरे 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 सोलर एनर्जी की तरफ इवॉल्व हो रहे हैं। तब कहा गया कि ऐसा लाइट ढूंढो जो ऐसा एनर्जी देखो जो अल्टीमेट हो, जिसका अंत ना हो। तो अब आए फोटो ऑटोट्रॉफ। लेकिन ये photo autotroph hydrogen donor H2S लेते थे, मतलब वाटर नहीं लेते थे। तो कभी न कभी H2S भी खत्म होगा। तो लास्ट में जो आए वो कैसे थे, फोटो ऑटोट्रॉफ तो थे, लेकिन हाइड्रोजन कहाँ से लेते थे, वाटर से, यानी ऑक्सीजन वाले। तो यानी ये क्या हो रहा है, नेचुरल सिलेक्शन ही तो हो रहा है। तो ये बेटा सीक्वेंस भी है और नेचुरल सिलेक्शन भी है। तो chemo heterotroph, chemo autotroph, photo autotroph without oxygen, फिर उसके बाद आपका फोटो ऑटोट्रॉफ विद ऑक्सीजन। और इसी में सबसे पहले बैक्टीरिया ग्रुप, सब बैक्टीरिया वाले ग्रुप हैं, और सबसे पहले जो बैक्टीरिया ग्रुप आया था वो कौन सा आया था, साइनोबैक्टीरिया, ऑक्सीजनिक वाला। तो दोनों बातें सही हो गई। और 4.0 बाया, 3 बाया एंड 2 बाया, ये भी याद कर लीजिएगा। पहली लाइफ अगर पूछा जाए तो बोलेंगे 4 बाया में आई है। First non cellular life form पूछा जाए तो 3 बिलियन ईयर एगो, और फर्स्ट सेलुलर लाइफ फॉर्म पूछा जाए तो 2000 मिलियन या 2 बिलियन ईयर एगो। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। Select the incorrect match. HNRNA Euglena, HNRNA Streptococcus, sigma factor transcription, rho factor transcription. Incorrect match पूछा है तो देखिए जरा, HNRNA heterogeneous nuclear RNA, यानी ये प्रोसेस होके मैच्योर आरएनए बनाएगा HNRNA, और ये प्रोसेस होके mRNA mature वाला बनाएगा। आप जानते हो प्रोसेसिंग में आपके स्टेप होते हैं कैपिंग, Tailing and splicing. Splicing में इंट्रॉन रिमूव की जाते हैं hnRNA के, 5' इंड पे कैपिंग होता है, 3' इंड पे टेलिंग होता है, तब मैच्योर mRNA बनता है। और ये फीचर होता है कॉम्प्लिकेट ग्रुप में। कॉम्प्लिकेट ग्रुप कौन है? यूकैरियोट्स, ठीक है ना। तो प्रोकैरियोट में hnRNA नहीं होगा। स्ट्रेप्टोकॉकस बैक्टीरिया क्या है आपका? प्रोकैरियोट यानी बैक्टीरिया है, प्रोकैरियोट है, और आपको पता है प्रोकैरियोट में इंट्रॉन्स नहीं पाए जाते हैं, इसलिए hnRNA Streptococcus की बात नहीं करेंगे। बाकी आपका ट्रांसक्रिप्शन में इनिशिएशन फैक्टर क्या होता है? सिग्मा फैक्टर, और टर्मिनेशन फैक्टर क्या होता है? Rho factor. अरे यार 25 क्या 25 करोड़ अप्लाई करें, आपको क्या लेना देना, आप कर्म करिए, भगवान आपके साथ है, हम आपके साथ हैं, सभी लोग आपके साथ हैं, new light institute आपके साथ है। समझ में आया? अच्छा, यहाँ से क्वेश्चन और बनता है कि भैया अगर hnRNA नहीं होगा बैक्टीरिया में, प्रोकैरियोट में, तो स्प्लाइसिंग भी नहीं होगा। स्प्लाइसिंग कराने वाला जो होता है स्प्लिसियोसोम्स कहलाता है, जो snRNA plus protein का बना होता है। जरा बताइए, snRNA plus protein spliceosome, एक क्वेश्चन घुमा के पूछा जाता है कहाँ नहीं पाया जाता, तो प्रोकैरियोट में नहीं होगा, कहाँ होगा? यूकैरियोट में। Select the correct match. Caenorhabditis elegans pathogenic arthropods, Caenorhabditis elegans, पूरा नाम नहीं लिखा है क्या भाई? एलिगेंस लिखिए। नॉन पैथोजेनिक एलिगेंस, एलिगेंस इधर आ जाएगा ये। Nematode, Arabidopsis thaliana arthropod, Arabidopsis pathogenic nematode. Actually बेटा ये आपका नॉन ह्यूमन मॉडल है जिनके जीनोम की सीक्वेंसिंग कर जाए, मतलब कंप्लीट है। तो Caenorhabditis elegans non pathogenic nematode होता है, तो दूसरा सही हो गया। एरेबिडोसिस थैलियाना बेटा एक प्लांट है, आर्थ्रोपोडा नहीं है। तो एरेबिडोसिस थैलियाना और आपका राइस, पूरा नाम थैलियाना, एनसीईआरटी नहीं लिखता, इसमें ये दो प्लांट थे जिसका आपका जीनोम की सीक्वेंसिंग की जा चुकी है। सीनोरेब्डाइटिस एलिगेंस निमेटोडा मतलब कि एस्केलमेंथिस का मेंबर है।
अरे नॉन पैथोजेनिक होता है, इसीलिए आपको याद होगा कि निमेटोडा जब ग्रुप पढ़ा होगा आप लोगों ने तो वहां पे लिखा होगा कि parasitic both plant and animal दोनों होते हैं। एक और निमेटोडा है मिलाडोगाइन इनकॉग्निशिया, ये कहाँ पढ़ा है आप लोगों ने? Meloidogyne incognita. Yes, RNA interference tobacco plant में के रूट में इन्फेक्शन करता है। Bio fertilizer are organism that enrich the nutrient quality of the soil. तो बायो मतलब लिविंग, फर्टिलाइजर मतलब भाई फर्टिलिटी बढ़ाएंगे। अब बायो है तो लिविंग आने चाहिए, जैसे कि बैक्टीरिया, नाइट्रोजन मान लीजिए, फंजाई, माइकोराइजम हो गया, cyanobacteria, chloride root of cycas, तो न्यूट्रिएंट बढ़ाएंगे, सही है, तो ये हो गया true. The organic farmer hold the view that the eradication of the creature that are often described as pest is not only possible but also undesirable. For without them the beneficial predatory and parasitic insect which depend upon them as a food or host would not be able to survive. अब भाई साहब देखिए क्या है दिक्कत इसमें, इतना लंबा लाइन दे दिया गया। ये बायो कंट्रोल एजेंट में आता है। कहते हैं अगर आपने इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड क्या कर दिया, खेत में छिड़क दिया, तो जो भी मान लीजिए इंसेक्ट हैं, चाहे आपके पॉलिनेशन कर रहे हो चाहे आपके फसल को नुकसान कर रहे हो, दोनों को मारा जाएगा, तो आपका पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा। और साथ ही साथ आपके खेतों में जो उसके प्रेडेटर हैं वो भी मारे जाएंगे भूख से। तो जो ऑर्गेनिक फार्मर होते हैं सोचते हैं कि भैया ऐसा करिए, केमिकल छिड़कने की बजाय जो भी हमारा नुकसान करने वाला पेस्ट है उसका प्रेडेटर डाल देंगे, उसको खा के थोड़ा सा जनसंख्या कम कर देगा। ठीक है, तो बायो कंट्रोल आपका जो आपने टॉपिक पढ़ा है वहां पे ये आपका टॉपिक है। चलिए अब बेटा दोनों बातें सही हैं, आंसर हो जाएगा फोर्थ। चलिए अगला question. In bacteria the transcribed mRNA is functional, hence can directly be translated. The tRNA bind to specific amino acid at one end and a pair through hydrogen bond with coats on mRNA through its anticodon. अभी आपको मैंने बताया बैक्टीरिया में नॉन कोडिंग इंट्रॉन नहीं पाए जाते हैं, तो प्रोसेसिंग की जरूरत नहीं है, तो मैच्योर बनेगा और उसका ट्रांसलेशन तुरंत स्टार्ट हो जाता है। इसलिए अगर बैक्टीरिया में कभी भी जीन का रेगुलेशन होता है तो देखा जाता है कि ट्रांसक्रिप्शन ही ना होने दीजिए, क्योंकि अगर mRNA बन गया है तो कभी कभी ऐसा होता है कि mRNA बना भी नहीं होता, ट्रांसलेशन स्टार्ट हो जाता है।
ठीक है ना, ये याद रखना है। और बैक्टीरिया में कंपार्टमेंट आपको पता है खाली क्या होता है, साइटोप्लाज्म, इसलिए वहाँ पे कहीं पे आने जाने की टेंशन भी नहीं होती है। तो ट्रांसलेशन, रेप्लिकेशन और आपका ट्रांसक्रिप्शन सब एक ही जगह होता है। जो tRNA होता है अपने 3' इंड पे अमीनो एसिड को रखता है और एंटीकोडॉन लूप से mRNA के कोडॉन से बाइंड करता है रूल ऑफ कॉम्प्लीमेंटरिटी यानी हाइड्रोजन बॉन्डिंग के तहत। तो दोनों बातें सही हैं। ठीक है बेटा, हम देखते हैं इसको रिजल्ट का आप लोगों का। In sickle cell anemia the mutant haemoglobin molecule undergoes polymerization under low oxygen tension, causing the change in the shape of RBC from biconcave disc to elongated sickle like. तो सिकल सेल एनीमिया नाम ही है भाई, एनीमिया मतलब ब्लड से रिलेटेड है। सिकल सेल RBC का शेप हो जाता है, RBC का शेप कैसा होता है, बाइकॉनकेव। कब होता है आपको पता है, बीटा ग्लोबिन चेन में GAG की जगह क्या हो जाए, GUG, या ग्लूटामिक एसिड की जगह क्या हो जाए, वैलिन। पोजीशन भी पूछा जाता है, छठे पोजीशन पे। बीमारी भी पूछी जाती है तो जेनेटिकल है, वो भी कैसा, ऑटोसोमल रिसेसिव है। Turner syndrome result due to gain of an X chromosome in human female. भैया एक्स का गेन नहीं होता क्योंकि यहाँ पे 44 प्लस X 0 होता है, एक एक्स कम हो जाता है। मोनोसोमी का एग्जाम्पल है। तो पहला सही दूसरा गलत, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड। यस, सारे बच्चों ने सही दिया है, ठीक है। छठे पोजीशन पे होता है, बीटा ग्लोबिन चेन पे होता है। क्रोमोसोम की बात किया जाएगा तो 11 पे होगा। क्वांटिटेटिव होगा कि क्वालिटेटिव होगा? क्वांटिटेटिव की क्वालिटेटिव? यस, क्वालिटी चेंज होगा, बाकी क्वांटिटी तो बनेगी। जबकि थैलासीमिया कैसा होता है, वो क्वांटिटेटिव होता है, अल्फा एंड बीटा। अल्फा का क्रोमोसोम होता है 16, बीटा का होता है 11। अल्फा में दो जीन HbA1 और HbA2, और बीटा में बेटा single gene HBB। The possibility of a female becoming a hemophilic is extremely rare because mother of such a female has to be at least carrier and the father should be hemophilic. The family pedigree of Queen Victoria shows a number of hemophilic descendants as she was a carrier of the disease. तो हीमोफिलिक होने के लिए फीमेल में दोनों एक्स पे रिसेसिव होना चाहिए, एक मदर से और एक फादर से। तो मदर कम से कम क्या होनी चाहिए, कैरियर, और फादर कैसा होना चाहिए, हीमोफिलिक। लेकिन ये फादर बनने से पहले ही मर जाता है, मतलब कि बॉयज़ ज़्यादा लेटर स्टेज तक जिंदा नहीं रहते रिप्रोडक्टिव एज तक। तो फीमेल का हीमोफिलिक होना बड़ा क्या है, रेयर है।
क्वीन विक्टोरिया के फैमिली में हीमोफिलिक डिसेंडेंट पाए गए, लेकिन विक्टोरिया जी को आपका नहीं मिला, उनमें बीमारी नहीं थी, वो कैरियर थी। दोनों बातें सही हैं। हीमोफीलिया और colour blindness X linked recessive की कैटेगरी में आता है। In which type of neuron one axon present? Multipolar, bipolar, unipolar, all. देखिए आपका कोई भी हो उसमें एक्सॉन हमेशा एक ही होता है। यूनिपोलर में सिर्फ एक प्रोसेस होगा और जो किसकी तरफ बिहेव करता है, एक्सॉन की तरफ। अब लोगों में एक्सॉन सोचते हैं लंबा होता है, भाई लंबाई से नहीं देखा जाता है। ये जो सेल बॉडी है, ध्यान रखना, उससे जो भी इंपल्स दूर लेके जाता है वो एक्सॉन होगा। Axon away, away from cell body. Bipolar में एक होगा जो टुवर्ड the cell body होगा और एक अवे, अवे मतलब एक्सॉन। मल्टीपोलर में जो आप फेमिलियर हैं, ये देखिए अवे कर रहे तो ये एक्सॉन हो जाएगा और टूवर्ड्स the cell body जो भी होंगे वो कैसे हो जाएंगे, डेंड्राइट या डेंड्रॉन। यूनिपोलर एम्ब्रियोनिक स्टेज में होगा, बाइपोलर रेटिनम होगा और ज़्यादातर कैसे होते हैं, multipolar. Which cranial meninges in contact with the brain tissue? कौन सा क्रेनियल मेनिंजेस है जो ब्रेन टिश्यू के कांटेक्ट में होता है? तो एक फार्मूला है डैप, तो पकड़ेगा ब्रेन को कौन, पिया मेटर। पतला होगा मतलब बहुत मेम्ब्रेनस, पतली लेयर होगी और कैसी होगी, ब्रेन के कांटेक्ट में होगी। ड्यूरेबल होगी, ड्यूरामेटर होगी, मजबूत होगी, बाहर होगी, खोपड़िया कांटेक्ट में होगी और बीच में जालनुमा होगा arachnoid. Select the incorrect match. Aldosterone, mineralocorticoid, cortisol, glucocorticoid, adrenaline, catecholamines, norepinephrine, gonadocorticoids. तो बेटा आपको पता है एड्रिनल कॉर्टेक्स से आउटर और इनर जब जाइएगा तो zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis, outer to inner है। अगर यहाँ जी है तो निकलने वाला हार्मोन में जी नाम नहीं आएगा, मिनरलोकॉर्टिकॉइड होगा। तो एक जी वाला आ जाएगा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड और यहाँ आ जाएगा सेक्स स्टीरॉयड।
ठीक है। मिनरलोकॉर्टिकॉइड एक प्रकार का क्या है, एल्डोस्टेरोन है, तो ये सही है। कॉर्टिसोल ग्लूकोकॉर्टिकॉइड होता है, सही है। बायोजेनिक अमीन्स या कैटाकोलामाइन एड्रेनलिन होता है, तो गोनाडोकॉर्टिकॉइड ये नहीं कहलाएगा। कॉर्टिकॉइड एड्रेनल कॉर्टेक्स से निकलता है। एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन, याद रखना, एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन एक कैटाकोलामाइंस या बायोजेनिक अमीन्स कहलाते हैं, क्योंकि ये टायरोसिन अमीनो एसिड से डेराइव्ड होते हैं। PTH increases the calcium ion level in the blood. तो एक फार्मूला याद कर लीजिए, पीटी इंका, पीटी मतलब पैराथायरॉइड, इन मतलब इंक्रीजेस, के मतलब सीए मतलब कैल्शियम आयन। तो अगर भैया कैल्शियम आयन बढ़ाएगा ब्लड में तो कहीं से तो लेके आएगा, तो बोन को काट के लाएगा, किडनी से खींच के लाएगा, मतलब यूरिन के जरिए जाने नहीं देगा। तो पीटीएच देखो क्या रीजन में दिया है क्या, PTH acts on bone and stimulate the process of bone resorption. Bone resorption मतलब कि बोन को काटना, काटना मतलब क्लास्ट, तो ऑस्टियोक्लास्ट एक्टिविटी कहलाएगी। और किडनी ट्यूब्यूल से रीअब्जॉर्ब कराना, तो सही बात है, इसीलिए ब्लड में बढ़ जाएगा, तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी कहलाएगा। अगर आप देखिए ध्यान रखना, अगर ये टीसीटी आ जाए तो जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा, तो TCT decreases the calcium level in the blood. जब भैया ब्लड में कम करना है तो कह दो जाने दो जाने दो, तो बोन में जमा कर दोगे और यूरिन के रास्ते भगा दोगे, ठीक है। चलिए, which hormone interact with membrane bound receptor normally do not enter the target cell but generate second messenger in turn regulate cellular metabolism. बेटा देखिए जरा याद रखिए, सेकेंडरी मैसेंजर की जरूरत उन्हीं को होती है जिनकी पहचान नहीं होती, मतलब जो मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर सकते, यानी कि जो मेम्ब्रेन के लाइक में नहीं होते हैं। केमिस्ट्री में होता है ना लाइक डिजॉल्व लाइक। तो पहले हम जाने मेम्ब्रेन का पहचान वाला कौन है। तो मेम्ब्रेन का नेचर कैसा होता है, लिपिड, यानी कैसा, नॉन पोलर। तो नॉन पोलर चीजें आराम से जा सकती हैं। स्टीरॉयड आपका लिपिड डेरिवेटिव होता है तो जा सकता है। तो वह हार्मोन जो स्टीरॉयड नेचर के हैं या आयोडोथायरोनिन नेचर के हैं, वो आसानी से मेम्ब्रेन को क्रॉस कर जाएंगे तो न्यूक्लियस के पास पहुंच जाएंगे, तो इनको सेकेंडरी मैसेंजर की जरूरत नहीं होती। और इनको छोड़ के मैक्सिमम जो भी अमीनो एसिड वाले होते हैं, पेप्टाइड वाले होते हैं, वो प्रोटीनिशियस मतलब कि कैसा दिख रहा है, पोलर टाइप का है, पोलरिटी डेवलप हो रही है, तो मेम्ब्रेन को नहीं क्रॉस करेंगे, यहीं पर अपनी कहानी बता देंगे, रिसेप्टर यहाँ होगा, तो ये बात किसी और को बताएगा, सेकेंडरी मैसेंजर को कराएगा। तो ग्लूकेगॉन, पीटीएच, टीसीटी, पीआरएल सभी कैसे होते हैं बेटा आपके, क्योंकि इस कैटेगरी में नहीं आएगा। स्टेरॉयड कहाँ कहाँ है ये भी याद होना चाहिए भाई। तो ओवरी के हार्मोन, टेस्टिस के, और बेटा एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन एक ऐसे होते हैं स्टेरॉयड नेचर के, ये हार्मोन नहीं होने चाहिए, और थायराइड के हार्मोन नहीं होने चाहिए। क्यों केमिस्ट्री? अरे लाइक डिजॉल्व लाइक केमिस्ट्री हम तो बोला जाता है भाई। ग्लूकेगॉन, इंसुलिन ये सब निकलते हैं पैंक्रियाज से। पीटीएच, टीसीटी ये आपका पैराथायराइड, टीसीटी आपका थायराइड से, और पीआरएल प्रोलैक्टिन बताइए कहाँ से निकलता है? Yes, anterior pituitary. During the process of haemodialysis the blood drained from a convenient artery, एक आर्टरी से ब्लड निकाला गया, and pumped into a dialysing unit, एक मशीन में दिया गया, उस मशीन को बोलते हैं किडनी का कृत्रिम रूप यानी आर्टिफिशियल किडनी। फ्लूइड रहता है डायलाइजर फ्लूइड, ब्लड के सारे कंपोनेंट होंगे, खाली वेस्ट नहीं होगा। तो वेस्ट ब्लड में ज़्यादा, फ्लूइड में कम, तो वेस्ट कहाँ चला जाएगा? फ्लूइड में, क्योंकि आपका हाई टू लो होता है। तो अब इससे आसान क्वेश्चन तो होगा नहीं। यूरिन का पास आउट की प्रक्रिया को बोलते हैं मिक्चुरेशन। अगर किडनी में आपके कैल्शियम ऑक्सलेट या उसके क्रिस्टल्स आ जाएं इनसॉल्युबल मास, तो रीनल कैलकुलाई। किडनी काम करना बंद कर दे तो kidney failure. PCT also help to maintain the pH and ionic balance of the body fluid by selective secretion of hydrogen ion and ammonia. कहते हैं जब ज़्यादातर रीअब्जॉर्ब करते हैं तो बैलेंस गड़बड़ हो जाता है, तो इसलिए कुछ चीज़ें सेक्रीट की जाती हैं। हाइड्रोजन आयन अमोनिया जब सेक्रीट किया गया फिल्ट्रेट में तो उसके रिस्पांस में कुछ चीज़ें एब्जॉर्ब की जाती हैं, रीअब्जॉर्ब नहीं आएगा, एब्जॉर्ब, जैसे कि बाइकार्बोनेट आयन। ये बेटा आपका होता है पीसीटी में भी होता है और डीसीटी में भी ये कहानी होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। पीसीटी में मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है क्योंकि ग्लोमेरुलस के बाद सीधे आपका बाउमेंस कैप्सूल, फिर पहला आता है पीसीटी, तो जितना भी माल है सब फटाफट ले जाओ। बताइए कितने परसेंट इलेक्ट्रोलाइट का रीअब्जॉर्प्शन होता है पीसीटी में?
70 से 80%। अब भैया सब कुछ मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन पीसीटी में करना है तो यहाँ का सरफेस एरिया ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे जो एपिथेलियम पाया जाता है वो कुबाइडल, क्योंकि आपको पता है एब्जॉर्प्शन के लिए या तो कुबाइडल होंगे या तो कॉलमनार होंगे। तो यहाँ पे कुबाइडल है क्योंकि ट्यूब है छोटी छोटी। कौन सा क्वेश्चन है अजद? अगर जीएफआर क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल से निकलता है रेनिन, ये तो हर बच्चा जानता है, वो भी सिंगल एन वाला निकलता है। और रेनिन क्या करता है, ब्लड फ्लो को बढ़ा देता है, ब्लड प्रेशर बढ़ा देता है, साथ ही साथ आपका बेटा एल्डोस्टेरोन भी निकलवा देगा। तो दोनों बातें सही, आंसर हो जाएगा पहला सही, दूसरा गलत, आंसर हो जाएगा second. Select the correct statement for 2,4-dichlorophenoxy acetic acid 2,4-D। तो 2,4-D and NAA ये बेटा सिंथेटिक ऑक्सीजन है, तो PGR है, ऑक्सीजन है, नेचुरल तो होगा नहीं, और ज़्यादातर किसकी तरह काम करते हैं, प्रमोटर। तो बाकी हो जाएगा आपका ABC, ठीक है ना। The sigmoid curve of growth generally not depend upon colour of organism, size of gamete, number of chloroplast in plant. तो सिग्मॉइड कर्व बेटा आपका जो होता है वो डिपेंड करता है कि उस कौन सा हैबिटेट है और उसमें रिसोर्सेस क्या हैं, उसकी कैपेसिटी। तो कलर, साइज और नंबर से कोई लेना देना नहीं है। The RQ of tripalmitin are less, हाँ सही कह रहा हूँ, आंसर सी आएगा, ABC तो ABD क्योंकि ये गलत हो गया ना। चलिए हमने ये सही किया हुआ, ध्यान रखिएगा, आंसर सी आएगा, ABC नहीं, आंसर सी आएगा, और ये है ABD। The RQ of tripalmitin less than 1, तो भाई ट्राइपामेटिन फैट है तो फैट का क्या होता है 0.7 यानी less than 1। When tripalmitin are used as respiratory substrate, then volume of CO2 evolved upon O2 consumed. अगर कह रहा है ग्रेटर है यानी CO2 ज़्यादा है O2 से, तो भैया अगर न्यूमरेटर ज़्यादा होगा तो वैल्यू एक से ज़्यादा हो जाएगी, जबकि वैल्यू एक से कम होना चाहिए था। तो असर्शन सही है लेकिन रीजन क्या है, सही नहीं है।
क्या होना चाहिए था? Volume of CO2 is less than volume of O2। अगर आप देखोगे तो 102 है CO2 का और 145 क्या है O2 का, ये भी याद होना चाहिए। इनफाइनाइट, आपका इनफाइनाइट तब होगा जब आपका क्या हो जाएगा, एनारोबिक, यानी कि आपका ऑक्सीजन नहीं रहेगा। पायरुविक एसिड बदल रहा है लैक्टिक एसिड में। In the given reaction what is X? Lyase, DNA polymerase, lactate dehydrogenase, alcohol dehydrogenase. तो लैक्टिक एसिड कन्वर्जन है, यानी कौन सा फर्मेंटेशन है बेटा? Lactic acid fermentation. तो एंजाइम कौन हो जाएगा? Lactate dehydrogenase. Pyruvic acid है आपका CH3COCOOH और लैक्टिक एसिड होता है CH3CHOH COOH। तो खाली यहाँ पे डबल बॉन्ड टूट के हाइड्रोजन लग जाता है, right. Alcohol dehydrogenase and pyruvate decarboxylase, बताइए किसमें यूज होता है? Alcohol dehydrogenase and pyruvate decarboxylase, yes, ये अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में यूज होता है, ठीक है। और यहाँ पर डीकार्बोक्सिलेशन होता है, ये भी याद रखिएगा। 7% से ज़्यादा एनर्जी नहीं यूज होती है। नेट गेन ऑफ ATP कितना होता है? 2, जो कि आप लोगों ने जवाब दिया, बहुत बढ़िया। Select the incorrect match. Clenched fist, तो भींची हुई मुट्ठी के आकार का क्या होता है आपका? हार्ट का शेप, किडनी का नहीं होगा। कॉर्डी टेंड्री वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर में पाया जाता है, ये भी गलत हो जाएगा। और क्या लिख दिया, अच्छा तो दो गलत हो गया। वेंट्रिकुलर डायस्टोल, जब वेंट्रिकल के मसल रिलैक्स करेंगे, ये तो सही है। तो यहाँ पे आंसर बन जाएगा आपका दोनों, ठीक है ना। अच्छा, PQRS and T, लोग पता नहीं क्यों याद करते हैं। एट्रियल पहले, भाई पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रियल सिस्टोल, फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, फिर वेंट्रिकल अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाएगा, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। आप कहोगे बस सर एट्रियल सिस्टोल दिखाया लेकिन एट्रियल डायस्टोल नहीं दिखाया। तो होता क्या है कि जब वेंट्रिकल क्या करता है सिस्टोल, तो उस समय एट्रिया किस फेज में आता है? डायस्टोल। तो ये QRS के अंदर ही छुपा होता है आपका atrial diastole.
सिस्टोल मतलब सिकुड़ना यानी डीपोलराइजेशन, नॉर्मल स्टेट क्या होती है? Polarization. For a person having A blood group what will be the donor blood group? तो सेम सेम ओ यूनिवर्सल, आंसर हो जाएगा फोर्थ। ए बी तो खुद से लेता है ना किसी को देता है, सबसे ले लेगा लेकिन देगा किसी को नहीं, खाली ए बी को देगा। तो साहब ये हो गया बेटा 150 तक। अब आपके सामने आ रहे हैं अलीश सर, उम्मीद करते हैं आपका डिस्कशन सही जा रहा होगा। लाइक करिए, कमेंट करिए और जैसा हो बताइए, और FLT के डिस्कशन को जरूर ज्वाइन करिए। बस यही मेरा एक रिक्वेस्ट है। Thank you so much, bye bye, take care. हाँ, हार्ट की लेंथ वो बेटा किडनी वाला है सुमित जी, NCERT में लेंथ नहीं दिया है। चलिए बाय बाय।
गुड इवनिंग बच्चों, कैसा गया आपका पेपर? आज था FST 38, right? आज का पेपर मैंने देखा है, वो अच्छा पेपर है, है ना, और काफ़ी सारी चीज़ें थोड़ी सी जानने वाली भी हैं, है ना। चलिए चलो शुरू करते हैं। आपने अभी तक क्वेश्चन देख लिया 150, 151 की तरफ हम लोग चल रहे हैं। Thank you so much Ravi Sharma, thank you so much. चलिए चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। देखें क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है the insect have a network of tube to transport of atmospheric air within the body. और इस नेटवर्क ट्यूब को हम क्या कहते हैं? इस नेटवर्क ट्यूब को क्या कहते हैं आप मुझे बताएं। ये नेटवर्क ट्यूब क्या ट्रैकियल ट्यूब नहीं कहलाती है? क्योंकि ट्रैकियल ट्यूब सिस्टम वाला सबसे पहले respiratory system are seen in किसमें बताओ? Respiratory system first time seen किस फाइलम में हुआ? तो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो फर्स्ट टाइम सीन कहां पर? फर्स्ट टाइम सीन जो होगा वो होगा आर्थ्रोपोडा। और इंसेक्टा में ये ट्रैकियल ट्यूब्स पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं? Tracheal tubes. याद आया कि नहीं आपको?
यस और नो? और अमंग the vertebrates अगर मैं अमंग the vertebrates कुछ क्वेश्चन पूछना चाहूं तो मुझे बताना कि वर्टिब्रेट्स में आप बताइए फिश किससे रेस्पायर करेगी, एम्फीबिया किससे करेगा, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, मैमल्स किससे करेंगे? तो आपको ये बात पता तो होगी, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स, है ना। तो बताओ किससे किससे। तो फिश आपको पता है गिल से करेगी, और गिल्स के द्वारा होने वाले रेस्पिरेशन को हम नाम क्या देते हैं, उसका नाम होता है ब्रैंकियल रेस्पिरेशन। एम्फीबिया जो है वो जब तक यंग है, कहता मतलब टेडपोल है, तो वो किससे करता है, यंग गिल्स से ही करता है। लेकिन एडल्ट की बात करते हैं तो एडल्ट तीन तरह से रेस्पायर कर सकता है, आपके लंग्स के द्वारा भी, बक्कोफेरेंजियल कैविटी के द्वारा और स्किन के द्वारा। स्किन के द्वारा तब करता है जब वो हाइबरनेशन और एस्टिवेशन में होता है। रेप्टाइल्स और बर्ड्स और मैमल्स की बात करी जाए तो ये लंग्स से करते हैं, और लंग्स से द्वारा होने वाले रेस्पिरेशन को नाम पल्मोनरी कहते हैं। इतनी बात आपको समझ आनी होगी। तो ये आपके पास ट्रैकियल ट्यूब्स हैं, ना कि आर्टरी ट्यूब्स और ना कार्टिलेजिनस ट्यूब्स। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। लिखा हुआ select the correct option for Panchanan Maheshwari. बेटा ये क्वेश्चन इसी बात का डालने का सबूत है कि आपको 10 साइंटिस्ट दिए गए हैं और आप उन साइंटिस्ट को कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत अपने हाथ से कुछ नोट्स बनाकर उनके बारे में याद रखिएगा। ये पंचानन महेश्वरी कहाँ दिए गए हैं, तो वो है 12th unit. जब हम शुरू करते हैं तो 12th unit के आपके 12th वाले एनसीईआरटी के, सॉरी 12th वाली एनसीईआरटी के फर्स्ट यूनिट में, 12th वाली एनसीईआरटी के फर्स्ट यूनिट में दिए गए, रिप्रोडक्शन से शुरू हुआ है वो वाले में। अब पंचानन महेश्वरी के बारे में क्या, ये फेमस आपके पास बॉटनिस्ट हैं। फेमस क्या है, बॉटनिस्ट। आपको क्या क्या किसी साइंटिस्ट के बारे में क्या क्या समझ आना चाहिए। पहली बात, उसका जन्म कब हुआ। तो अगर मैं यही पंचानन महेश्वरी की बात करूं तो इनका जन्म 1904 में हुआ है। 1904 में इनका जन्म हुआ है बेटा, है ना। और कहां हुआ है, तो वो जयपुर में हुआ है। दूसरी बात, किसी भी साइंटिस्ट के बारे में ये याद रखना कि अपने जीवन काल में वो किससे इन्फ्लुएंस थे, इन्फ्लुएंस किससे थे, तो वो इन्फ्लुएंस थे, एक साइंटिस्ट थे डब्ल्यू डजियन, है ना, डजियन, डजियन करके स्पेलिंग देख लेता हूं मैं, हालांकि स्पेलिंग थोड़ी सी खतरनाक है उनकी, है ना। तो वो किससे इन्फ्लुएंस थे, तो इन्फ्लुएंस के लिए अगर मैं कहूं तो उनका नाम डजियन है, डजियन, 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 इनसे क्या थे? इन्फ्लुएंस थे। इनका काम क्या है, इन्होंने क्या किया था, टेक्सोनॉमी में एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स को ऐड करके एक नया इतिहास रचा था और कहा गया था कि हम एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर को भी हम ऐड कर सकते हैं टेक्सोनॉमी में, और इन्हें हम फादर ऑफ प्लांट टेक्सोनॉमी भी, sorry, father of plant embryology भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फादर ऑफ प्लांट एम्ब्रियोलॉजी भी कहते हैं। याद आया कि नहीं? Father of plant embryology W D Dejean से क्या थे? इन्फ्लुएंस थे। और इनके बारे में कहा जाए तो 1904 में आप इनका जन्म हुआ था जयपुर में। बॉटनिस्ट हैं, फेमस बॉटनिस्ट हैं, और इन्होंने वर्क किया था किस पर? एम्ब्रियोलॉजिकल एस्पेक्ट पर वर्क किया था, एम्ब्रियोलॉजिकल एस्पेक्ट पर। और इंपॉर्टेंट बात यह थी कि इस एस्पेक्ट के दौरान उन्होंने पॉपुलराइज हुए थे इस बात पर, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, पॉपुलराइज किस बात पर थे, पॉपुलराइज हुए थे कि इन्होंने क्या किया था कि टेक्सोनॉमी में उन्होंने ऐड किया था, एम्ब्रियोलॉजी को उन्होंने ऐड कर दिया था। बात समझ पाए कि नहीं? तो इस तरह से ये इंडियन फिजिसिस्ट नहीं है, इंडियन केमिस्ट नहीं है, ब्रिटिश जूलॉजिस्ट नहीं है, आंसर आपके पास इंडियन बॉटनिस्ट का आएगा। इतनी बात आपने समझ आया कि नहीं? हाँ चलो, उसके अलावा आपको चार बातें याद रखनी है किसी भी साइंटिस्ट के बारे में कम से कम। पहला, उनका जन्म और मृत्यु। दूसरा, आपसे उनकी बात वो किसी साइंटिस्ट से इन्फ्लुएंस जरूर होंगे। तीसरा, उनका वर्क प्लेस क्या है, उन्होंने काम क्या किया। और चौथा, उन्हें क्या अवार्ड मिला। यस, इन अवार्ड की बात करी जाए तो पंचानन महेश्वरी को एक अवार्ड मिला था जिसे हम कहते हैं FRS award. मतलब FRS London से इन्हें क्या मिला था? अवार्ड मिला था। मतलब ये कह सकते थे कि भाई ये FRS London क्या है, तो कहते हैं he was honoured with fellowship of, इन्हें फेलोशिप मिली थी कहां से? FRS London से। तो ये नाम क्या है? पंचानन महेश्वरी का। ठीक है, ये 12th NCERT के पहले यूनिट में, ऐसे ही 11th NCERT के पहले यूनिट में नाम किसका है? उनका नाम है अर्नस्ट मायर। उनके बारे में तो क्वेश्चन कई सारे पूछे जाते हैं, triple crown of biology, 20th century का डार्विन, और आपके पास कौन कौन से अवार्ड मिले, कब मिले, ये बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बताते हैं। बताओ अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है सेलेक्ट the incorrect match. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ध्यान से देखना। यहां लिखा हुआ है डेविल फिश, डेविल फिश coelomate है कि नहीं? तो सबसे पहले डेविल फिश किसे कहते हैं? तो डेविल फिश हम कहते हैं ऑक्टोपस को, और ऑक्टोपस किसका मेंबर है?
ऑक्टोपस किसका मेंबर है? ऑक्टोपस मेंबर है किसका? मोलस्का का। और मोलस्का सीलोमेट होते हैं कि नहीं? क्योंकि ट्रू सीलोम पाया जाना शुरू हो गया है कहां से? वो है एनिलिडा से, तो सीलोमेट होगा, सही है। कटल फिश, कटल फिश का दूसरा नाम होता है सीपिया, और सीपिया ऑल्सो the Mollusca, और मोलस्का ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि ट्रिप्लोब्लास्टिक की शुरुआत प्लेटी हेलमिन्थिस से ही हो गई थी। फिर बाद में एंजल फिश, एंजल फिश का दूसरा नाम बताइए, एंजल फिश का दूसरा नाम याद है कि नहीं? एंजल फिश का दूसरा नाम बताइए, इसे हम कहते हैं टेरोफिल्लम, यस और नो? टेरोफिल्लम, आप मुझे बताइए ये टेरोफिल्लम फ्रेश वाटर फिश है या मरीन वाटर फिश है? जल्दी बताइए। ये टेरोफिल्लम की बात करी जाए, ये टेरोफिल्लम फ्रेश वाटर या मरीन वाटर? अगर मैं आपसे कहूं टेरोफिल्लम बताओ क्या होगी, मरीन वाटर फिश या फिर फ्रेश वाटर? चलो हम तुमसे कहें कार्टिलेजनस या बोनी, ये बता दो। चलो कार्टिलेजनस या बोनी, कार्टिलेजनस या बोनी, बताओ बताओ, कार्टिलेजनस है या बोनी है? ठीक है, कार्टिलेजनस या बोनी, बिल्कुल सही जवाब ये बोनी है। और बोनी में भी क्या मैंने या एनसीईआरटी में ये नहीं लिखा कि एंजल फिश में ऐसी बोनी फिश जिसे हम एक्वेरियम में यूज करते हैं, किसमें यूज करते हैं? एक्वेरियम में। याद आया कि नहीं? एक्वेरियम, एंजल फिश, टेरोफिल्लम, जैसे कि फाइटिंग फिश, बेटा, याद आया? Very good. अब देखिए यहां पर लिखा है फिश में टू चैम्बर्ड हार्ट, बिल्कुल चाहे कोई भी फिश हो दो चैम्बर्ड हार्ट है, और दो चैम्बर्ड हार्ट होता है तो आपको यह बात क्या पता है कि जो दो चैम्बर्ड हार्ट होता है उसमें एक ऑरिकल होती है और एक वेंट्रिकल होती है। वो हार्ट वेनस हार्ट कहलाता है क्योंकि उससे सिर्फ इंप्योर ब्लड पास होता है, और उस ब्लड में उस हार्ट से सर्कुलेशन हमेशा डबल हो ही नहीं सकता, सिंगल सर्कुलेशन होता है। इसका मतलब ये तीनों फीचर आपके पास फिश में देखने को मिलेंगे, दो चैम्बर्ड हार्ट, वेनस सर्कुलेशन और आपके पास वेनस हार्ट और single circulation. Hag fish, hag fish के लिए कह रहा है कि इससे इसकी सुपर क्लास पाइसेस है। बस यही बात गलत हो गई क्योंकि हैग फिश का दूसरा नाम होता है मिग्जीन, और मिग्जीन ये मेंबर किसका है? साइक्लोस्टोम्स का, और साइक्लोस्टोम इसकी क्लास है। सुपर क्लास तो पाइसेस होती है कॉन्ड्रिक्थिस की या ऑस्टिक्थिस की, मतलब कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिश। तो गलत आंसर क्या निकला है? 4। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
सर अब आप न्यूटन का लॉ हम स्टूडेंट के साथ लगाने लगे हैं। कौन सा वाला बेटा? Action reaction, third law. <laughs> चलो बताओ बताओ कौन सा रूल लगा रहे हैं भैया न्यूटन का, कौन सा लॉ? चलो अगला क्वेश्चन देखो, बढ़िया है, लिखा हुआ है सेलेक्ट इनकरेक्ट the match. आज मेरे हिस्से में जो क्वेश्चन आए बहुत बढ़िया आए और वो मैं देखता हूं बहुत सारे बच्चों को वहां पर कुछ गड़बड़ जरूर हुआ होगा। देखिए लिखा हुआ है कि भाई इनकरेक्ट मैच निकालना है और close circulatory system silk worm में होता है। भैया सिल्क वॉर्म का दूसरा नाम वॉम्बेक्स मोराए और ये आर्थ्रोपोड है, और आर्थ्रोपोड में कभी भी क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता। गलत बात, समझ पाए, गलत हो गया। Liver fluke acoelomate, liver fluke Fasciola दूसरा नाम, और फैसियोला हेपेटिका प्लेटीहेल्मिन्थेस। और प्लेटीहेल्मिन्थेस कैसे होते हैं? सीलोमेट, सीडोसीलोमेट या एसीलोमेट? एसीलोमेट, सही बात है। राउंड वॉर्म एस्केहेल्मिन्थेस ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, सही है। अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म आपको पता है बाइसेक्सुअल होता है, और बाइसेक्सुअल को हम हर्माफ्रोडाइट भी कह सकते हैं, या फिर इसी को हम एक और नाम दे सकते हैं मोनोइसियस। तो मोनोइसियस लिखा हुआ है, क्या प्रॉब्लम है, ये भी सही है। गलत जवाब क्या हो गया? फर्स्ट हो गया। ओके, हाँ, नेरिस जो होता है डायोसियस होता है, यूनिसेक्सुअल होता है। चलो नेरिस की बात अगर तुमने छेड़ ही दी है तो बताओ इसका डेवलपमेंट कैसा होता है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? इसका डेवलपमेंट बताओ, डायरेक्ट होगा या इनडायरेक्ट होगा? बताओ। इनडायरेक्ट होता है, हफीजुर रहमान, बिल्कुल सही जवाब। अच्छा ये वाला फोटो देखकर बताओ यार, क्या पहचान पा रहे हो? एक नोड से कई सारी लीफ निकल रही हैं, और अगर दो से ज्यादा लीफ अगर एक नोड से निकलती हैं तो ऐसी फिल्लोटैक्सी को हम वर्ल्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ल्ड। और वर्ल्ड फिल्लोटैक्सी किसमें पाई जाती है? एग्जाम्पल बता दो अगर तुम्हें याद आ जाए मेरे लिखने से पहले, नहीं तो लिख दिया है पढ़ लो। वर्ल्ड फिल्लोटैक्सी एग्जाम्पल है हेलस्टोनिया। तो सबसे पहले what is the meaning of phyllotaxy? Arrangement of leaf को हम फिल्लोटैक्सी कहते हैं। ऐसे ही arrangement of flower on the floral axis, उसे हम इनफ्लोरेसेंस या फिर दूसरा नाम, इनफ्लोरेसेंस का दूसरा नाम एंथोटैक्सी या फिर पेडंकल कहते हैं। समझ आया कि नहीं? तो अगर मैं तुमसे यह कहूं कि यह कौन सी फिलोटैक्सी है, तो इस फिलोटैक्सी का नाम है वर्ल्ड। तो बताइए, डायग्राम रिप्रेजेंट कर रहा है फिलोटैक्सी को? बिल्कुल कर रहा है। डायग्राम रिप्रेजेंट कर रहा है वर्ल्ड फिलोटैक्सी को? बिल्कुल कर रहा है। और ईच नोड पर मोर देन 2 लीव्स प्रेजेंट है? बिल्कुल है। आंसर है ऑल। तो फिलोटैक्सी को लेकर आपको पास, फिलोटैक्सी को लेकर आपके पास एनसीईआरटी में 3 एग्जाम्पल हैं। एक है अल्टरनेट का, और एक है ऑपोजिट का, और तीसरा है ऑपोजिट, और तीसरा कौन सा था? तीसरा है वर्ल्ड, जो अभी लिखा हुआ है। तो आपको बताना है वर्ल्ड का तो एग्जाम्पल मैंने बता दिया एलेस्टोनिया का, ऑपोजिट में 2 एग्जाम्पल लिखे हैं और अल्टरनेट में 3। बताओ एग्जाम्पल बता दो अगर तुम्हें याद है तो। अल्टरनेट में कह रहे हैं एमएससी, एमएससी बोले तो मुझे नहीं पता एमएससी क्या होता है, तुम बताओ। मस्टर्ड, चाइना रोज और मस्टर्ड चाइना रोज है क्या? बताओ बताओ बताओ। मस्टर्ड, चाइना रोज और सनफ्लावर है, सी नहीं आता। मस्टर्ड, चाइना रोज और सनफ्लावर। अच्छा तुमने एमएससी बोल दिया था, ठीक है, एमसीएस रखो। ऑपोजिट में कौन है? ऑपोजिट में कैलोट्रोपिस, और उसके साथ साथ कौन था बताओ? कैलोट्रोपिस है और गुआवा है, और यहां पर क्या है? एलेस्टोनिया। वेरी गुड, आगे चलो देखो ये वाला फोटो देखकर मुझे बताओ, this characters are present in which plant? Answer क्या होगा बेटा इसका? This character कहां पर आपको देखने को मिलेगा ये करेक्टर? कुछ लोग ऑल पर जा रहे हैं, कुछ लोग लिलिएसी पर जा रहे हैं, पोएसी और लिलिएसी दोनों पर जा रहे हैं। हफीजुर रहमान बेटा याद रखना बेटो, देखो सुनो, जब भी एंड्रूशियम पेरियंथ के साथ क्या हो फ्यूजन में, इस कंडीशन को नाम हम क्या देते हैं? हैप्पी फिल्लस। क्या नाम देते हैं? हैप्पी फिल्लस, या फिर इसी को दूसरा नाम देते हैं हैप्पी टेपलस, क्योंकि पेरियंथ की यूनिट टेपल होती है। और ये एपीफिल्लस कंडीशन लिली में पाई जाती है, जो कि एक मोनोकॉट फैमिली है, मतलब लिलिएसी में होगी। लेकिन याद रखिएगा कि ये आपके पास ये फ्यूजन पोएसी में, ग्रेमिनी में देखने को नहीं मिलता, क्योंकि अगर मैं पोएसी फैमिली का पोएसी फैमिली का फ्लोरल डायग्राम देखूं तो फ्लोरल डायग्राम के साथ फ्लोरल फॉर्मूला भी देखूं तो पहले ब्रैक्टिएट देखने को मिलेगा, पोएसी जाइगोमॉर्फिक होगा, पोएसी आपके पास बाइसेक्सुअल होगा, पोएसी में जो पेरियंथ है जिसे हम लॉडिक्यूल कहते हैं, क्या कहते हैं लॉडिक्यूल, नंबर में कितने होंगे, 2 होंगे। उसके अलावा यहां पर एंड्रोशियम क्या होगा, 3 होगा, और ये एंड्रोशियम में 3 मतलब स्टैमिन के नंबर क्या होंगे, 3 होंगे, और ये स्टैमिन फ्री होते हैं बिना किसी डाउट के, इसमें ये कंडीशन देखने को नहीं मिलती। और ये मोनोकार्पेलरी ओवरी है, सुपीरियर ओवरी है। ये पोएसी का डायग्राम है और इसमें कहीं से भी फ्लोरल डायग्राम में आपको एपिफिलस कंडीशन देखने को नहीं मिल रही। जबकि दूसरा बताइए, दूसरा है आपके पास क्रूसीफेरी, मतलब सॉरी लिलिएसी। लिलिएसी देखिए, लिलिएसी की बात करी जाए तो लिलिएसी का फ्लोरल डायग्राम देखिए, इसमें ब्रैक्टिएट होगा, ये एक्टिनोमॉर्फिक होगा, ये आपके पास बाइसेक्सुअल होगा। यहां पर जो पेरियंथ है उसकी कंडीशन 3 + 3 होगी। जो आपके पास एंड्रोशियम है उसकी कंडीशन भी 3 + 3 होगी। यहां पर मैं कहूंगा एंड्रोशियम से ये निशान पेरियंथ की तरफ आता है और गाइनोशियम जो होगा ट्राइकार्पलरी होगा, सिनकॉर्पस होगा, सुपीरियर ओवरी होगा। यहां पर यह निशान है, यहां पर नहीं होता। आंसर सिर्फ लिली होगा, ना कि ऑल। हम आंसर सेकंड की तरफ जा रहे हैं। समझ पाए कि नहीं बेटा? ऐसे क्वेश्चन बहुत इरिटेटिंग लगते हैं, हालांकि क्या कर सकते हैं, जब फैमिलीज को ऐड किया गया है और बहुत सारे फीचर्स उसमें आते हैं तो आपको ये बात समझ कर चलनी पड़ेगी। इसमें इरिटेशन होगा, कुछ नहीं कर सकते, आपको देखना पड़ेगा। ठीक है बेटा, इतनी बात आपको समझ आई कि नहीं हफीजुर रहमान? यस सर, फ्रॉग भी आ गया है अब तो क्या दिक्कत है, फ्रॉग तो सरल है यार, क्या प्रॉब्लम है। चलो चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, आज का पेपर अच्छा था बेटा। हाँ तो देखिए अगला क्वेश्चन लिखा है, given below example how many plants in which superior ovary. तो देखो सुपीरियर ओवरी के लिए याद रखना, सुपीरियर ओवरी कंडीशन पाई जाएगी जब आपके पास फ्लावर कैसा हो, हाइपोगाइनस। क्या हो, हाइपोगाइनस फ्लावर हो, और ओवरी उसमें क्या होगी, सुपीरियर ओवरी। आपको यह बात याद रखनी पड़ेगी। पहले तो एग्जाम्पल में सुपीरियर ओवरी में उसने 3 लिखे, वो कौन कौन से एग्जाम्पल लिखे, उसने मस्टर्ड लिखा हुआ है, मस्टर्ड लिखा हुआ है, उसने चाइना रोज लिखा हुआ है, और उसने क्या लिखा है, उसने मतलब एनसीईआरटी ने, और मैंगो लिखा हुआ है। लेकिन मैं यहां पर इन एग्जाम्पल के साथ ऐड कर रहा हूं फैमिली को, आप फैबेसी को ऐड कर लीजिए, मतलब आप फैबेसी को ना कर कर सीधे अब लेग्यूमिनोसी को ऐड करिए। लेग्यूमिनोसी में भी सुपीरियर ओवरी होगी, लेग्यूमिनोसी को ऐड करिए। आप इसमें ऐड करिए ब्रेसिकेसी को, ब्रेसिकेसी भी इसमें ऐड हो जाएगी। ब्रेसिकेसी के बाद इसमें ऐड करिए आप सोलेनेसी को, सोलेनेसी भी इसमें ऐड होगी। सर लिलिएसी को भी ऐड कर लीजिए। सर और कौन सी, हमने कहा कि और कौन सी ऐड कर सकते हैं, लेग्यूमिनोसी, ब्रासिकेसी, सोलेनेसी, लिलिएसी। उसके अलावा आप ग्रामिनी को भी ऐड करिए, इसमें ग्रामिनी भी ऐड होगी। ग्रामिनी के अलावा मालवेसी, देखिए मस्टर्ड, चाइना रोज मालवेसी का है, मालवेसी ऐड करिए। सर इसमें तो ज्यादा हो गई, लेकिन अगर मैं तुमसे यहां पे कहूं कि आप क्या याद रख सकते हो, इस एपीगाइनस कंडीशन अगर आप देखिए तो एपीगाइनस में कैसी ओवरी होगी, इंफीरियर। और इंफीरियर ओवरी आपको किसमें देखने को मिलेगी, तो इंफीरियर ओवरी के लिए आपको एग्जाम्पल क्या दिए एनसीईआरटी ने, कुकरबिटेसी, गुआवा और सनफ्लावर। तो कुकरबिटेसी का मतलब आपको ये फैमिली जो है उसमें आपकी बोटल गार्ड्स की फैमिली है, इसमें आपको इंफीरियर ओवरी, और एसयू से ये क्या है, सनफ्लावर, और सनफ्लावर वाली फैमिली जिसका नाम है कंपोजिटी, और कंपोजिटी का दूसरा नाम क्या होता है, कंपोजिटी का दूसरा नाम होता है एस्टरेसी। इसका मतलब आपको आपके कोर्स की सनफ्लावर वाली फैमिली को यहां से अलग करना है, बाकी सारी family comes under the superior ovary. इसका मतलब आपको इसमें से किसे अलग करना है, कुकरबिटेसी का मेंबर होता तो उसे अलग कर लेते, गुआवा एक एग्जांपल लिखा हुआ है एनसीईआरटी में उसे अलग कर लेते, और सनफ्लावर हम कहेंगे मोटा माटी आप यहां पर किसे बाहर निकाल सकते हो जिसका नाम उन्होंने लिखा हुआ है। तो आप देखिए यहां पर मस्टर्ड, मस्टर्ड किसका मेंबर है, ब्रेसिकेसी का है, सुपीरियर ओवरी आएगी। कैरेट ब्रेसिकेसी आएगी superior, radish Brassicaceae, lady finger Malvaceae, हाँ यहां पर मालवेसी को ऐड किया हमने, और लूबिया आपके पास लेग्यूमिनोसी मतलब फैबेसी का मेंबर है, अरहर Leguminosae, Cassia Leguminosae, tamarind Leguminosae, Acacia Leguminosae, Mimosa Leguminosae, marigold, देखो ये गोला बना रहा हूं मैं, ये मैरीगोल्ड कंपोजिटी का है, क्राइसेंथेमम कंपोजिटी का है, लेट्यूस कंपोजिटी का है, हेनबेन सोलेनेसी है, आपके पास टोबैको सोलेनेसी है, उसके अलावा शुगर केन ये ग्रामिनी है, और दूब ग्रास ग्रामिनी है, और बार्ले ग्रामिनी है। इसका मतलब क्या आपने इन गोले वाले जो आंसर है उसे ध्यान दिया है? यही तीनों कंपोजिटी के हैं, बाकी ना यहाँ गुआवा लिखा है ना कुकरबिटेसी का कोई मेंबर है। इसका मतलब 3 को हटाओ बाकी सबको जोड़ो, टोटल 18 एग्जाम्पल है, 3 हटाए आंसर क्या आया 15। <laughs> मतलब मोटे मोटे तौर पर यार क्या बात कर रहे हो यार रवि शर्मा। <laughs> मजे ले रहे हो बेटा, समझ आया कि नहीं? बात समझ आ गई कि नहीं? आंसर क्या आ गया 15। आगे बढ़िए, आगे देखिए लिखा है सेलेक्ट the incorrect match. हे भगवान, आज इस वाले देखिए CAU histidine का है क्या? भाई साहब ये CAU histidine का नहीं है, यस और नो है या नहीं? आप मुझे ये बता दो। ये CAU histidine का ही है, क्योंकि हिस्टिडीन के दो जेनेटिक कोड होते हैं। कितने जेनेटिक कोड होते हैं? दो। एक होता है CAU, CAU और CAG, CAU और CAG नहीं, सॉरी CAC, sorry CAC, ये दो जेनेटिक कोड है हिस्टिडीन के। अब आर्जिनिन के सामने उन्होंने लिखा हुआ है CAA, लेकिन मैं कहना चाहता हूं आर्जिनिन के 6 जेनेटिक कोड होते हैं। आज कम से कम अगर कुछ याद ना हो तो आर्जिनिन याद करा दूंगा मैं। जेनेटिक कोड कितने हैं? 6। ठीक, तो आपको कैसे याद रखना है देखो सुनो, अगर मैं तुमसे कहूं आर्जिनिन को क्या तुम ऐसे नहीं याद कर सकते हो AG? देखो सुनना, बट इसे हम कैसे याद कर सकते हैं AG? कैसे कोई बुलाता है ना घर में, घर में अगर कभी आ जाएगी कोई तो ऐसे ही बुलाएगा AG, सुनो जी, समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो अगर मैं कहूं कि यहां पर आर्जिनिन के जेनेटिक कोड कैसे याद रखोगे, सबसे पहले AG याद रख लेना। देखो ये दोनों में AG आएगा, ठीक, और फिर इसमें भी याद रखना कि ये जो है इसमें भी AG आएगा। ये दो जेनेटिक कोड हो गए, देखिए AG, AG, AG और फिर AG।
ठीक। फिर उसके बाद जब AG AG दो बार हो गया तो फिर वो कहेंगे सुनो जी, मतलब CG। अब चार बार CG लिखिए, कितनी बार CG लिखोगे? चार बार। चार बार लिखा तुमने CG, और चारों वोवल को बदलते जाइए, A U G C, और ये हो गए हैं आपके पास 6 जेनेटिक कोड किसके? आर्जिनिन के। समझ पाए कि नहीं? समझ पाए कि नहीं? तो हमने कहा आर्जिनिन में AG याद रखना, तो AG और फिर AG, फिर सुनो जी, सुनो जी, सुनो जी, सुनो जी, और फिर चार ही बेस होते हैं AUGC। हो गया काम, हो गया कि नहीं? कम से कम 6 जेनेटिक कोड आपको याद रहेंगे। और CAA यहां पर कहीं नहीं आया, इसका मतलब ये CAA genetic code arginine का नहीं है। हालांकि CGU तो है आपके पास। अब याद रखना पड़ेगा तुम्हें प्रोलीन का, तो प्रोलीन के जेनेटिक कोड होते हैं 4, और इसमें याद रखना CC, जैसे कि प्रोलीन में आ रहा है प्रो, और CC याद रखोगे तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं बोल रहा हूं पड़ोसी, मतलब पड़ोसी, समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो CC CC लिख लो, 4 जेनेटिक कोड हैं, और फिर आपके जो मेन बेसिस हैं बदलते जाओ, CCA, CCU, CCG और CCC, ये सब हो गए जेनेटिक कोड किसके हो गए हैं? प्रोलीन के। तो कम से कम आपने कुछ याद किया ना किया तो प्रोलीन तो याद हो गया 4 जेनेटिक कोड, और आर्जिनिन याद हो गया कितने जेनेटिक कोड? आर्जिनिन के जेनेटिक कोड 6। समझ पाए? तो आपके पास ये वाली बात भी सही है, गलत बात आई है ये वाली, और ये CCA code arginine का नहीं होता, और यही इनकरेक्ट है। यस और नो? यस और नो? सर ये क्या बता रहे, हम क्या कर सकते हैं बेटा, जेनेटिक कोड याद नहीं होते तुम लोगों को, यही सब काम करना पड़ता है। कभी हम CCCC कर रहे हैं, कभी AG और सुनोजी कर रहे हैं, क्या कर सकते हैं। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा है, which ribs are called floating ribs. तो फ्लोटिंग रिब्स कौन सी होती हैं? 11th और 12th pair वाली, और इन्हीं फ्लोटिंग रिब्स को हम क्या कहते हैं? इन्हीं को हम नाम देते हैं वर्टिब्रल रिब्स। क्या नाम देते हैं बेटा? Vertebral ribs. तो फर्स्ट 7 पेयर ऑफ रिब्स को फ्लोटिंग नहीं कहते, ट्रू कहते हैं। Only first 5 pair of ribs को हम फ्लोटिंग रिब्स नहीं कहते, लास्ट 2 पेयर ऑफ रिब्स को कहते हैं। ओनली लास्ट 1 पेयर को नहीं, नहीं, लास्ट 2 पेयर 11th and 12th। Answer क्या हो जाएगा? थर्ड। 159 का आंसर बताइए बेटा, थर्ड, यस और नो?
यस और नो? ठीक है, अगला बताओ। चलो लिखा हुआ है what is the number of wrist bone. Wrist bone हम किसे कहते हैं? तो ये होती है कलाई वाली बोन। गाना सुनाना, चिटियां कलाइयां, तो ये कलाई वाली बोन जो है ये है रिस्ट बोन, और ये इसी को हम कहते हैं कार्पल। क्या कहते हैं? कार्पल। और कार्पल के नंबर कितने होते हैं? 8। जैसे कि हमने कहा पूरे हाथ के बोन्स याद कर लो, ह्यूमरस 1, रेडियो 1, अल्ना 1, आपके पास उसके बाद कार्पल, कार्पल कितने? 8। मेटाकार्पल कितने बताओ? मेटाकार्पल कितने? 5। और फैलेंजेस कितने होंगे? तो फैलेंजेस जो होते हैं वो 2 + 3 + 3 + 3 + 3 मतलब 14। टोटल गिनोगे 30 आ जाएंगे। ठीक है बेटा, याद रखना, हाफ और ह्यूमरस, हाफ और हाथ की हड्डी, रेडियो हाथ से ही बजाते हो, है ना। आप देखो हाथ का कार्पल, कार्पल मतलब कंटाप मारने वाली हड्डी, हाथ से ही मारोगे। मेटाकार्पल इसी में आएगी, फैलेंजेस इसी में आएगी। याद रखना टार्सल टांग वाली हड्डी, फीमर फुट वाली हड्डी, है ना। हाँ, आगे इसमें आंसर क्या आएगा? आंसर बताओ, आंसर इसमें क्या आ जाएगा? 8 आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा बेटा? अगला देखो, अगला आपके पास लिखा which of the following animals are triploblastic non chordate. तो ट्रिप्लोब्लास्टिक और नॉन कॉर्डेट की बात कर रहा है, तो बताओ इसमें से कौन triploblastic non chordate? Which of the following animals are triploblastic non chordate. यहां पर ट्रिप्लोब्लास्टिक और नॉन कॉर्डेट की बात कर रहा है, लेकिन ये सारे के सारे तो रेप्टाइल्स दिख रहे हैं मुझे, और reptiles comes under the vertebrate और vertebrate comes under the euchordate, मतलब ये ट्रू कॉर्डेट हैं। इसमें से कोई भी ऐसा एग्जाम्पल नहीं है जो नॉन कॉर्डेट में आता हो। आंसर क्या हो जाएगा? 4। आंसर क्या होगा? 4। तो आपको नाम बताना है, ट्री लिजर्ड को हम नाम क्या कहते हैं, नाम बताओ इसका। वॉल लिजर्ड को क्या कहते हैं और गार्डन लिजर्ड को क्या कहते हैं, नाम बता दो तब हम आगे बढ़ेंगे। ट्री लिजर्ड का नाम बताओ। वेरी गुड, ट्री लिजर्ड का नाम बता दिया उन्होंने, कैमिलियन। वॉल लिजर्ड का नाम हेमीडेक्टाइलस, घर वाली बता, याद आया कि नहीं? हेमीडेक्टाइलस। बताओ बताओ, गार्डन लिजर्ड को हम क्या कहते हैं? कैलोट्स कहते हैं क्या? यस और नो? कैलोट्स।
चलो ठीक है, आंसर 4 हो गया। अगला बताओ, select the incorrect match for bryophyte. Bryophyte के लिए गलत बात बतानी है बेटा आपको। लिखा हुआ प्रोटोनेमा स्टेज, प्रोटोनेमा स्टेज आपकी हैप्लॉइड स्टेज होती, और जो हैप्लॉइड स्टेज है उसे हम गैमेटोफिटिक कहते हैं। लेकिन सीटा और कैप्सूल, फुट सीटा कैप्सूल आपके स्पोरोफाइट के पार्ट होते हैं, ये गैमेटोफिटिक स्टेज नहीं है। Archegoniophore is the branch of archegonium, है ना। तो आर्किगोनियोफोर जिस पर आपके आर्किगोनिया पाए जाएंगे मार्केंशिया में देखने को मिलते हैं, क्योंकि उसमें एंथ्रीडियोफोर, आर्किगोनियोफोर अलग अलग, एंथ्रीडिया अलग, आर्किगोनिया अलग। तभी हमने इस मार्केंशिया को क्या बोला था, डायोसियस या मोनोइसियस, यही आपके पास डायोसियस होता है। तो ये बात सही है, गलत बात क्या आ गई, सेकेंड। अगला बताओ मुझे, देखो लिखा हुआ है select the correct match, correct match बताना है। सी एनिमोन, सी एनिमोन का दूसरा नाम एडम्सिया, और एडम्सिया आता है सीलेंट्रेट में, और जो सीलेंट्रेट होते हैं वो सीलोमेट नहीं होते, समझ पाए। करैत, करैत जो है वो स्नेक है, और स्नेक कम्स अंडर रेप्टाइल्स, और लिखा हुआ थ्री चैम्बर्ड हार्ट, हाँ रेप्टाइल में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। किंग क्रैब जिसे हम लिविंग फॉसिल या फिर लिमुलस कहते हैं, और ये डिप्लोब्लास्टिक होता है, गलत बात, क्योंकि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा। किंग क्रैब आर्थ्रोपोड है। और सैकोग्लासस और ब्लैनोग्लॉसस एग्जाम्पल है हेमिकॉर्डेट का, और हेमिकॉर्डेट जो होते हैं, हेमिकॉर्डेट जो होते हैं होम्योथर्म नहीं, ये पोइकिलोथर्म होते हैं। क्या होते हैं? पोइकिलोथर्म। इसका मतलब सही बात निकालनी थी तो आंसर क्या आएगा, सेकंड। अगला बताओ, select the correct statement for chemosynthetic autotrophic bacteria. Chemosynthetic autotrophic bacteria में कौन आता है सबसे पहले? जितने भी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं, nitrifying bacteria comes under, nitrifying bacteria जो है वो कम्स अंडर आते हैं कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक में। और उसमें कौन कौन आता है तो आपको पता है कि जो अमोनिया को किसमें बदल दे, नाइट्राइट में, और नाइट्राइट को किसमें बदल दे, नाइट्रेट में। तो ये जो बदलने वाले बैक्टीरिया हैं ये सब कम्स अंडर किस में आएंगे? वो आएंगे इसी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया में, जो कि प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। ग्रेट रोल प्ले करेगा रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स में। स्मॉलेस्ट लिविंग सेल नहीं होगा, क्योंकि स्मॉलेस्ट लिविंग सेल को हम माइकोप्लाज्मा कह सकते हैं, और माइकोप्लाज्मा का एक एग्जाम्पल हम PPLO भी ले सकते हैं, क्योंकि ये इसी ग्रुप का मेंबर है। Also refers to blue green algae, बिल्कुल नहीं। तो कितनी बातें सही हैं? तो दो बातें सही हैं इसमें, आंसर सेकंड आएगा। हैं? अबे डी कितने लोग लगा रहे हैं, पगला गए हो क्या? ये डी डी चिल्ला रहे हैं। बी आंसर होगा। भांग खा के बैठे हैं लग रहा। आगे बताओ, ये वाला फोटो देखो, लिखा हुआ है कि करेक्ट ऑप्शन बताना है, डायग्राम दिया गया है। तो ये प्लांट है आपके पास पी प्लांट, और पी प्लांट का वो टेंड्रिल को बता रहा है, और ये टेंड्रिल अगर आपके पास पी प्लांट में है तो ये बताइए ये किससे बना होता है? ये लीफ एपेक्स से बना हुआ है, ये स्टेम का मॉडिफिकेशन नहीं है। लीफ एपेक्स मॉडिफाई हो गई है टेंड्रिल में, जो क्या करेगी? सपोर्ट करेगी फॉर क्लाइंबिंग में। ओके, वैसे तो टेंड्रिल आपके पास एक्सिलरी बड का भी है, लेकिन वो स्टेम का मॉडिफिकेशन है। पी में ये लीफ एपेक्स का मॉडिफिकेशन मतलब लीफ का है। ये मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ है फॉर स्टोरेज ऑफ फूड। Leaf का मॉडिफिकेशन तो है लेकिन स्टोरेज ऑफ फूड के लिए नहीं है। मॉडिफिकेशन ऑफ leaf for climbing सही है। मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, स्टेम का तो मॉडिफिकेशन और रूट का है ही नहीं। आंसर क्या बनेगा? सेकेंड, फैबेसी लीफ टेंड्रिल। ठीक है बेटा, अगला बताना मुझे। अगला लिखा Mangifera indica Linn, Linn are related to. बताओ ये लिन किससे रिलेटेड है? लिन होता है ऑथर का नेम, जिसने उसे फर्स्ट ऑथराइज किया है, और आपको पता है ऑथर का नेम आफ्टर लिखा जाता है, आफ्टर लिखा जाता है स्पेसिफिक एपिथेट के, स्पेसिफिक एपिथेट के आप क्या लिखा जाएगा? आफ्टर। और ऑथर का नेम एब्रीविएटेड फॉर्म में लिखा जाता है। कैसे फॉर्म में? Abbreviated form. और एब्रीविएटेड फॉर्म की बात करी जाए मतलब पूरा नहीं लिखा जाएगा, शॉर्ट में लिखा जाएगा, और ना ही लैटिन में होगा और ना ही इसे इटैलिक्स करते हैं, ना ही इटैलिक्स में होगा। तो ये बात आपके पास ऑथर के नेम को लेकर है। ये लॉन्ग नेम नहीं है, ये लिन का मतलब लीनियस है, लैटिन नेम नहीं है, लार्जेस्ट मैंगो प्लांट नहीं है। आंसर सेकंड बनेगा।
मैंने बायो का लास्ट 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाया, टाइम ओवर। श्रीकांत बेटा इस टाइम डिप्रेशन होगा, घबराहट होगी, प्रेशर होगा। इस टाइम अपने आप को कूल माइंड रखकर अपने टाइम के मैनेजमेंट को बनाकर रखिए। इस टाइम अपने कॉन्फिडेंस को लूज मत होने दीजिएगा। आखिरी टाइम चल रहा है बेटा, इस टाइम अगर आपने कोई भी गड़बड़ किया तो वो आने वाले जो 1.5 महीने में उस पर उसका इफेक्ट दिखेगा। आप कूल माइंड होकर काम करिए। आगे देखिए, और क्वेश्चन वेरिएबल रहेंगे, पेपर वेरिएबल रहेगा, कभी सरल आ जाएगा कभी कठिन आ जाएगा, तो इसके लिए भी आप तैयार रहें कि पेपर कैसा भी आ सकता है, हमें टाइम मैनेज करके चलना है। चलिए आगे लिखा हुआ है, mosses along with dash dash are the first organism to colonize rock and hence are of great ecological importance. तो कहा गया खाली पड़ी जगह पर सबसे पहले अगर वेजिटेशन की शुरुआत होती है तो वहां पर मॉसेस और लाइकेन के साथ वहां पर एक चादर बन जाती है, डेंस मैट, है ना। तो आपके इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस होता है जो हैवी रेन के इफेक्ट को और सॉइल के एरोजन को रोकता है। तो ये आपके पास यहाँ पर बैक्टीरिया नहीं फिल होगा, प्रोटिस्टा फिल नहीं होगा, लाइकेन होगा, जिम्नोस्पर्म तो बिल्कुल नहीं होगा। और कुछ क्वेश्चन बेटा मैं आपसे फिर कह रहा हूं, कुछ क्वेश्चन जो होंगे वो ट्रैप क्वेश्चन होंगे। जैसे कि आपको अभी मैंने बताया था कि बहुत सारे सुपीरियर ओवरी और इंफीरियर ओवरी, इस तरह का अगर ट्रैप क्वेश्चन है टाइम लेगा आपको। अगर इस तरह के क्वेश्चन में पहले फंसना नहीं, छोड़ देना पहले उसे गोला बनाकर, टाइम बाद में देना इसे, नहीं तो अगर इसमें लग गए तो इसमें गलत होने के चांस भी ज़्यादा और टाइम भी जाने का टाइम है, मतलब टाइम भी ज़्यादा ले लेगा, समझ पाए। तो ऐसे क्वेश्चन जो ट्रैप क्वेश्चन जो आपका टाइम खींचेंगे उन्हें रोक कर रखिएगा, बाकी जो लगते जाए उन्हें लगाते जाइए। जितनी गुगली हम लोग दे सकते हैं उतनी गुगली दे रहे हैं, लेकिन इससे ज्यादा गुगली वो खेल ही नहीं सकता। पहली बात, आपने बहुत गुगली खेल रही है। आपको जो पेपर बनाया जाता है वो पेपर आपका इतना ज्यादा और इतना, अगर मैं कहूं कि वहां के लेवल से ऊपर ही होता है, neet के लेवल से ऊपर ही होता है पेपर हमारा, तो टेंशन बिल्कुल लेने का नहीं है। आप अगर यहां पर परफॉर्म कर रहे हैं तो वहां पर सिंपल है, उनके पास इतना टाइम नहीं है कि एनसीईआरटी के मोर और डेटा और जो आपके पास जनरली, यूजुअली और इस तरीके के वर्ड, ऑल या मोस्टली वाले वर्ड, वो ज़्यादा ध्यान दे पाए। वो डायरेक्ट लाइन देंगे, आपका आसानी से निकल जाएगा। लेकिन आपको पहले लाइनें पता होनी चाहिए। That's why आपको ये आपको प्रैक्टिस कराई जा रही है एग्जाम के थ्रू। और जितने एफएसटी आपने दिए होंगे, मुझे लगता है ऑल ओवर इंडिया किसी ने नहीं दिए होंगे, याद रखना।
आगे देखिए, select the correct match. Correct match क्या है? ये मैं मानता हूं बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। स्पाइरोगायरा फ्लैजिलेटेड है और लिखा हुआ प्रेजेंट इन मेल गैमेट। तो सबसे पहले याद रखना ये स्पाइरोगायरा ग्रीन एल्गी है, आइसोगैमस नॉन मोटाइल में आता है स्पाइरोगायरा और क्लोरेला। तो इसका मतलब ये पहला ऑप्शन गलत है, ठीक। लेकिन दूसरा Volvox flagellata, flagella present in the male gamete, और ग्रासिलेरिया और पोरफायरा ये दोनों रेड एल्गी हैं, और रेड एल्गी में आपको याद रहता है कि रेड एल्गी में फ्लैजिला नहीं होते, तो इसे कट कर दोगे। फिर सोचोगे वॉल्वॉक्स तो कॉलोनियल है और कॉलोनियल में फ्लैजिला नहीं होता होगा, तो इसका मतलब तुम इसे गलत कर दोगे, हो सकता है इन दोनों में तुम फंस जाओ। वॉल्वॉक्स कॉलोनियल होता है, ठीक है, लेकिन वॉल्वॉक्स ग्रीन एल्गी है और इसमें फ्लैजिला के नंबर 2 से 8 वेरी कर सकते हैं गैमेट में, कोई डाउट नहीं। ग्रीन एल्गी में फ्लैजिला होते हैं। आंसर आपके पास सेकंड बनेगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा ये वाला। अगला क्वेश्चन देखो, लिखा हुआ है in angiosperm what is the utility of organ of perennation. ये लोगों को नहीं मिलता what is the meaning of organ of perennation. तो देखो एंजियोस्पर्म प्लांट ने कुछ खास फीचर रखने अपने पास, वो क्या है? कुछ ऐसे ऑर्गन्स को उन्होंने डेवलप किया है जिसमें सफिशिएंट मात्रा में फूड है और बुरे वक्त में अनफेवरेबल कंडीशन में वो फूड भी प्रोवाइड करा सकते हैं, और उसमें चूंकि बर्ड्स भी आते हैं तो वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में भी हेल्प कर सकते हैं। मतलब एंजियोस्पर्म में कुछ ऐसे ऑर्गन हैं जिसमें उसने सफिशिएंट फूड रखा है और वो ताकत रखी है कि अनफेवरेबल कंडीशन में वो नया प्लांट बना सके, अनफेवरेबल कंडीशन में जो प्लांट है उसे फूड प्रोवाइड कर सके। उन्हीं ऑर्गन को हम पेरिनेटिंग ऑर्गन कहते हैं। उसकी यूटिलिटी ये है कि अनफेवरेबल कंडीशन में क्या कर पाए, ग्रोथ कर पाए। तो आपके पास directly involvement defence against no, climbing में नहीं, आंसर आपके पास थर्ड है। समझ पाए? फिर से सुनिए, फिर से सुनिए, इस पेरिनेटिंग ऑर्गन में कौन कौन आ सकते हैं? भाई साहब ट्यूबर आपने सुना है, पेरिनेटिंग ऑर्गन में आएगा। राइजोम सुना है, बिल्कुल पेरिनेटिंग ऑर्गन में आ जाएगा। देखो फूड का स्टोरेज भी है और इसके पास वो पावर है कि नया प्लांट बना सकता है। राइजोम के अलावा कॉर्म, याद आया कि नहीं? तो ये सब एग्जाम्पल किसके हुए? पेरिनेटिंग ऑर्गन के। एक तरीके की हम बात कर सकते हैं, ये है वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स, जिसमें सफिशिएंट अमाउंट में फूड भी है और वो पावर है कि वो नया प्लांट जनरेट कर सकते हैं ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन या अनफेवरेबल। अनफेवरेबल एंजियोस्पर्म तो आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा फेवरेबल कंडीशन में, अनफेवरेबल कंडीशन में जब उसे कुछ दिखाई नहीं देगा तो वो उस कंडीशन में without sexual reproduction asexual reproduction के तौर पर जा सकता है और वो एक तरीके के ये वाले यूज कर सकता है वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स को। इतनी बात आपके पास दिमाग में सेट होती है या नहीं? इतनी बात आपके दिमाग में सेट होती है, यस और नो? जल्दी से बताओ। फिर से बताऊं क्या मैं? बोलो बेटा, फिर से बताऊं या फिर मुझे तुम्हें दिमाग में क्लियर हो गया? बोलो बेटा। चलो वेरी गुड, एक बार दोबारा से भी देख लेना तो आपको क्लियर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, in dicot leaf size of the vascular bundle are dependent on the size of the vein. बिल्कुल बात सही है, क्योंकि डाइकॉट लीफ डोर्सोवेंट्रल लीफ होती है जिसमें आपको वहां पर जो वेन्स और वेनलेट्स का अरेंजमेंट है उस हिसाब से ही आपके पास आगे का मतलब उसका size of vascular bundle decide किया जाता है कि वो वेन्स की साइज कैसी है। वेन्स अगर बड़ी है, मेन when है जिसे हम रैचेस या फिर छोड़ो जिसे हम मिड रिब कह सकते हैं, है ना, तो मिड रिब के बाद वो वेनलेट्स में बदल गया और वेनलेट्स का अरेंजमेंट रेटिकुलेट स्ट्रक्चर वेनेशन कहलाता है। याद आया कि नहीं? In dicot leaf abaxial epidermis, abaxial का मतलब ये डी नहीं है बी है, एबैक्सियल का मतलब वेंट्रल सरफेस, वेंट्रल का मतलब लोअर सरफेस, और लोअर सरफेस पर स्टोमेटा नहीं होते, ये बात गलत है, लोअर सरफेस पर ही तो होते हैं। डाइकॉट में डाइकॉट लीफ डोर्सोवेंट्रल है, अपर सरफेस पर स्टोमेटा नहीं होते, अपर सरफेस को हम एडेक्सियल कहते हैं। यहां पर उसने एबैक्सियल लिखा है। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है, आंसर सेकंड बनेगा। समझ पाए? अगला बताओ, अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? करेक्ट असेंडिंग ऑर्डर बताना है, रिगार्डिंग नंबर, रिगार्डिंग नंबर बताना है of different structure of male frog. तो बताओ टेस्टीज के नंबर कितने होते हैं? टेस्टीज होते हैं 2। चैम्बर ऑफ हार्ट फ्रॉग में कितने होते हैं? 3। वासा एफरेंशिया के नंबर कितने होते हैं? 10 से 12। तो भाई साहब ये असेंडिंग ऑर्डर हो गया है कि नहीं? क्योंकि चैम्बर ऑफ हार्ट 3 और टेस्टिस 2 गलत। जब भी आपके पास ये सारे ऑप्शन गलत हो गए, आंसर फर्स्ट हो गया सही, आंसर फर्स्ट सही हो गया।
अगला बता देना मुझे। लिखा हुआ है in frog the uriniferous tubule. Uriniferous tubule का दूसरा नाम क्या होता बताओ? यूरिनीफेरस ट्यूब्यूल को ही हम नेफ्रॉन कहते हैं बेटा, है ना। तो ये नेफ्रॉन के बारे में पूछ रहा है, फंक्शनल यूनिट किसमें है? भैया फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन किसमें होगी? भैया एड्रिनल ग्लैंड में, पेनक्रियाज में या हार्ट में? ना ना ना, किडनी में होगी। चलो अगला बताओ। लिखा हुआ है the stroma of the chloroplast contain enzyme required for the synthesis of carbohydrate. बिल्कुल सही है। बताओ ये एंजाइम कौन होगा जो कार्बोहाइड्रेट को बनाने में हेल्प करेगा और बायोस्फीयर में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला? रुबिस्को, यहीं पर होगा स्ट्रोमा में। आप देखिए उसके अलावा chlorophyll pigment are present in thylakoid, बिल्कुल सही बात है। और वो थाइलेक्वाइड में थाइलेक्वाइड मेम्ब्रेन लिखा होता तो वो ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि थाइलेक्वाइड के ल्यूमेन में क्लोरोफिल पिगमेंट या फिर कोई भी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट नहीं पाया जाता, हालांकि थाइलेक्वाइड के मेम्ब्रेन में होता है। पहला स्टेटमेंट दूसरा स्टेटमेंट दोनों सही है, आंसर 4 बनेगा। चलो आगे का क्वेश्चन बताओ। लिखा हुआ है in which of the following compound maximum number of carbon atom. हे भगवान कितना बढ़िया क्वेश्चन दे दिया। <laughs> फंस जाओगे इस क्वेश्चन में अगर तुम्हें याद नहीं है। Maximum number of carbon atom, और ये क्वेश्चन देखो तुम्हारे साथ खेल करेगा। एलेनिन एक अमीनो एसिड है और यूरेसिल एक नाइट्रोजनस बेस है, एडेनिन नाइट्रोजनस बेस और सेरीन अमीनो एसिड। अगर आपको याद आ जाए तो अमीनो एसिड की एलेनिन की बात करी जाए तो एलेनिन क्या होता है कि भाई आपके पास जिस अमीनो एसिड की बात कर रहे हैं उसमें आपके पास ये कंपाउंड तो सब में सेम होता है और आर की जगह अगर CH3 लगा दोगे तो ये एलेनिन हो जाएगा। तो इस तरह से एलेनिन में कितने कार्बन हुए? 1, 2 और 3। तो यहां पर कितने कार्बन है? 3 कार्बन है। यूरेसिल की बात कर रहा है तो यूरेसिल आपके पास क्या होता है? यूरेसिल आपके पास पायरिमिडीन होता है। इसकी पहली पोजीशन और थर्ड पोजीशन पर नाइट्रोजन होता है, बाकी बचे हुए क्या होंगे? कार्बन 1 2 3 4। तो यहां पर कितने हो गए? 4 कार्बन। फिर बाद में लिखा एडेनिन, एडेनिन में 2 रिंग होती हैं, एक 6 मेंबर वाली और एक 5 मेंबर वाली। वहां पर आप कहानी शुरू करोगे तो नाइट्रोजन की पोजीशन 1, 3 1 3 7 9 आती है, यहां पर होता है। और आपसे कहा जाए कि कितने कार्बन है, नाइट्रोजन को हटा के गिनो 1 2 3 4 और 1 5। हालांकि यहां पर NH3 भी होता है, लेकिन हमें कार्बन गिनने, तो कार्बन गिनने तो कितने हो गए? इसमें हो गए 5 कार्बन।
कितने हो गए? 5 कार्बन। और सेरीन, सेरीन अगर याद आ जाए तो ये है अमीनो एसिड, और इस अमीनो एसिड में से ये हटाओ और CH3 की जगह क्या लगाओगे यहां पर बताओ? CH3 की जगह क्या लगाओगे? CH2OH, और ये CH2OH लगाओगे तो सेरीन बन जाएगा। फिर से कार्बन कितने हुए? 3। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन पूछा जाए तो जवाब आएगा एडेनिन। आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। समझ पाए कि नहीं? यस और नो? बढ़िया क्वेश्चन था, टाइम टेकन था बस। आगे देखिए, select the incorrect match. Malaria, malaria incorrect बात कर रहा है, और इन्फेक्शियस एजेंट और non infectious disease, sorry infectious disease और नॉन इन्फेक्शियस में क्या अंतर होता है? किसी माइक्रोब या जर्म से फैलने वाली बीमारी इन्फेक्शियस होती है, और अगर किसी जर्म से नहीं फैल रही तो नॉन इन्फेक्शियस है। लेकिन पर्सन टू पर्सन फैल रही है तो कम्युनिकेबल है, पर्सन टू पर्सन नहीं फैल रही तो नॉन कम्युनिकेबल है। जनरली लोग इन्फेक्शियस डिजीज को सोच कर चलते हैं कम्युनिकेबल होगी ही होगी, जरूरी नहीं कि कम्युनिकेबल डिजीज इन्फेक्शियस हो। समझ पा रहे हैं कि नहीं? सॉरी, अगर मैं कहूं कि इन्फेक्शियस डिजीज हमेशा कम्युनिकेबल हो, ये जरूरी नहीं। कोई भी जर्म से होने वाली बीमारी इन्फेक्शियस है और वो पर्सन टू पर्सन फैले ही, ये जरूरी नहीं होता। तो आप देखिए मलेरिया इन्फेक्शियस डिजीज है, बिल्कुल प्लाज्मोडियम से होता है। कॉमन कोल्ड लिखा हुआ नॉन इन्फेक्शियस, बिल्कुल गलत। ये कॉमन कोल्ड आपके पास वायरल इन्फेक्शन है, तो वायरल इन्फेक्शन होगा तो इन्फेक्शियस डिजीज है। निमोनिया भी आपके पास बैक्टीरिया से है और फाइलेरिया हेलमिंथ है, तो आपके पास गलत ऑप्शन क्या हो गया? सेकेंड। सारे की सारी इन्फेक्शियस डिजीज है। आगे देखिए, आगे आपके पास 175 हो गए बेटा, 175 हो गए। हम थोड़ा सा भावनाओं में बह गए, आगे चले गए थे। इसके आगे के क्वेश्चन आपको अब्दुल सर से कंप्लीट करने हैं, ठीक है। तो अब्दुल सर का welcome करिए, हमें इजाजत दीजिए। Thank you so much. आइए सर।
धन्यवाद सर आपका बहुत बहुत। हेलो बच्चों, गुड इवनिंग, कैसे हैं सबके सब? We have so much abdominal pain.
Oh my God.
चलिए तो बच्चों जल्दी से क्वेश्चन को क्या करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। और आपके सामने 176 क्वेश्चन की अगर मैं बात करता हूं। अच्छा, हम आपकी भावनाएं समझते हैं, क्या है आपकी भावनाएं, कहाँ है भावनाएं? स्मोकिंग एसोसिएटेड विद, बच्चा स्मोकिंग जो होता है एसोसिएटेड होता है, जुड़ा। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपको क्या क्या इंसिडेंट हो सकता है बच्चों? तो गैस्ट्रिक, देखिए सबसे पहली बात गैस्ट्रिक अल्सर हो सकता है, हार्ट डिजीज हो सकता है बच्चा, ब्रोंकाइटिस हो सकता है, ब्रोंकाइटिस हो सकता है, यस।
बहुत सारे बीमारी हो सकते हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 177 बच्चों आज थोड़ा सा मैं जल्दी कराऊंगा कुछ वजह से, जल्दी मतलब आपको पूरे प्रॉपर यहां पर समझ में आएगा चीजें। इन विच, गुड इवनिंग सभी को बच्चों, हाँ गुड इवनिंग। चलिए जवाब दीजिए, which of the following process the main gas produced is CO2। बच्चा मेन गैस CO2 produce होता है, जैसे डो ले लो आप, डो में फर्मेंटेशन करा दो, चीज मेकिंग में बच्चों प्रोडक्शन ऑफ क्या, प्रोडक्शन ऑफ बेवरेज, बेसिकली ये सब फर्मेंटेशन द्वारा होते हैं और इन सब में क्या निकलता है, CO2 निकलता है बच्चों। CO2 जो ब्रेड में बच्चा होल होता है वो CO2 की वजह से होता है, चीज मेकिंग बनाते हैं तो CO2 निकलता है बच्चों, और इडली डोसा बनाएंगे तो भी क्या निकलेगा, CO2 निकलेगा। तो all of the above answer जाएगा। 178 का जवाब दीजिए, cattle egret and grazing cattle. बच्चों कैटल एग्रेट जो होता है और ग्रेजिंग कैटल, कैटल मतलब होता है पशु, एग्रेट मतलब होता है पक्षी जो उसके चारों तरफ बगुला कह सकते हैं घूमता है। एसोसिएशन इनका क्लासिकल एग्जांपल होता है कॉमेंसलिज्म का। बच्चों कॉमेंसलिज्म में क्या होता है, एक को फायदा होता है, दूसरे को ना तो फायदा ना तो फायदा ना तो नुकसान। बात समझ रहे हो? तो एक को फायदा पॉजिटिव साइन, न्यूट्रल को जीरो साइन से रिप्रेजेंट किया बच्चों हमने। तो देखिएगा क्यों होता है, इसका रीजन बताना। देखो यार, आप देखे होंगे कभी कभी जहां जहां गाय भैंस होती है वहीं वहीं बगल में एग्रेट या बगुला होता है। ऐसा क्यों होता है बच्चा? क्योंकि वो क्या होता है, जब गाय जो होता है या कैटल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, जब चारा अपना खाते हैं तो पहले उस वहां की लीफ जब चलते हैं बच्चा और जब खाना वो ग्रास खाते हैं तो वहां की लीफ हिलती हैं, उनमें मूवमेंट होता है, वहां से छोटे छोटे इंसेक्ट निकलते हैं और इस इंसेक्ट को खा लेता है कौन, वो पक्षी को इंसेक्ट मिल गया। तो देखो पक्षी का तो फायदा है और मेरे बच्चा ना कैटल्स का ना तो फायदा है ना तो नुकसान। हाँ नुकसान है, ऐसे अगर देखा जाए कभी कभी ये छेड़ने लगते हैं इनको, इसके बेचारे के सर पे बैठ जाते हैं और उठते नहीं है और ये ऐसे ऐसे करता रहता वो, लेकिन नहीं माना जाएगा नुकसान। तो egret always forage close where, कह रहा है जो एग्रेट बर्ड है वो हमेशा फोरेजिंग करेगा, खाना लेगा कहां, जहां कैटल होगा उसकी क्लोज एसोसिएशन होगा, because क्योंकि कैटल एज they move, जब ये मूव करेंगे स्टार अप या फ्लश आउट, तो वहां से जब हिलेगा बच्चों वहां का घास तो फ्लश आउट निकलेंगे इंसेक्ट फ्रॉम वेजिटेशन, जो वो वेजिटेशन कर रहे हैं बच्चों, जो वो खाना खा रहे हैं वहां से। That otherwise might be difficult For the egret find and catch. बच्चों अगर ऐसा ना हो तो हो सकता है ये मुश्किल हो जाए एग्रेट के लिए इंसेक्ट का पकड़ना बच्चों, बात समझ रहे हो कि नहीं? तो इसका कारण एसर्शन भी सही, रीजन भी सही और एक्सप्लेनेशन है बच्चों, तो क्या हो जाएगा डी। इसीलिए उसके करीब रहते हैं ताकि कैटल जब चलेगा तो वहां से फ्लश आउट होंगे इंसेक्ट और उसको पकड़ के खा लेंगे। Which chemical are produced by plant actually as defense against grazer and browser? बताइए ग्रेजर और ब्राउजर से अगर प्लांट को बचना है बच्चों, अगर ग्रेजर से प्लांट को बचना है तो बताइए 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 बच्चों वो क्या निकालेंगे? एथीडियम ब्रोमाइड का कोई कॉन्सेप्ट नहीं, यहां स्टेन नहीं करना है, स्टैटिन भी नहीं होता है बच्चों, और लिसाइथिन नहीं होता है, जैसे स्ट्राइचनिन हो गया, ओपियम हो गया, क्विनिन हो गया बच्चों, ये सब जो होते हैं, कैफीन, ये सब प्लांट जो निकालता है अपने डिफेंस के लिए निकालता है। बात समझ रहे हो कि नहीं बच्चों? यस, हाँ ठीक है। आइए 180, यहां पर कहा गया in the equation of N T is equal to N naught E की power R T, what is the value of E? यहां पर ई क्या है, ई का वैल्यू बताइए बच्चों। तो एनसीईआरटी में डायरेक्ट लिखा है 2 point base of natural logarithm का क्या वैल्यू है 2.71828 बच्चों, डायरेक्ट इसको याद कर लेंगे। Which animal may be placed at third trophical level? बच्चों बताइए इनमें से कौन से एनिमल को थर्ड ट्रॉफिकल लेवल पे रखा जाएगा, जल्दी बताइए। अच्छा नीलांजना, ओके बच्चा। देखो बच्चों, देखो जैसे प्लांट है, मान लो कोई ट्री है, प्लांट को खाया काऊ ने, काऊ को खाया बच्चा वॉल्फ ने, और वॉल्फ को खाया किसने? लायन ने। ये हो गया। तो वॉल्फ को यहां पर तीसरे पोजीशन पे रखा गया। ऐसे जू प्लैंकटॉन, सॉरी पहले है फाइटोप्लैंकटॉन, फाइटोप्लैंकटॉन, फाइटोप्लैंकटॉन को खाया जू प्लैंकटॉन ने, जू प्लैंकटॉन ने, जू प्लैंकटॉन को खाया फिश ने, और फिश को खाया लार्ज फिश ने। तो बच्चों यहां पर फिश को थर्ड ट्रॉफिकल लेवल। आप ले लीजिए बर्ड, जैसे ग्रास को खाया इंसेक्ट ने, इंसेक्ट को खाया बच्चा बर्ड ने, बर्ड को खाया स्नेक ने, तो यहां पर बर्ड का भी थर्ड ट्रॉफिकल लेवल। तो कहा गया है which animal may place, हो सकता है थर्ड ट्रॉफिकल लेवल, तो बर्ड भी हो सकता है, फिश भी हो सकता है, वॉल्फ भी हो सकता है, all of the above. Okay बच्चा चलिए, ऑल ऑफ the above.
आइए, how many matching are correct, कितने मैचिंग करेक्ट हैं बच्चों इसमें से बताइए। कॉकरोच जो होता है ओमनीवोर होता है, वो वेजिटेबल भी खाता है और मांस भी खाता है। तो देखो बच्चा, वेजिटेबल खाने वाले को, प्लांट खाने वाले को हर्बीवोर बोलते हैं, मांस खाने वाले को कॉर्निवोर बोलते हैं, जो दोनों खाए ओमनीवोर। कॉकरोच जो होता है ओमनीवोर होता है, क्रो कौवा भी ओमनीवोर होता है, ह्यूमन भी ओमनीवोर होता है। तो तीनों स्टेटमेंट बच्चा सही है। यहां पर क्रो को ओनली हर्बीवोर बोला है, तो इसलिए ये स्टेटमेंट यहां पर गलत हो गया। इसका जवाब दो बच्चा, सेलेक्ट the, सबसे पहली बात इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको सिलेक्ट करना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है। बताइए, कॉकरोच बच्चा दुनिया की हर एक ऐसी चीज खा सकता है जो लिविंग हो या लिविंग का प्रोडक्ट हो, यहां तक कि वो गम्स भी खा सकता है, ग्लू भी खा सकता है बच्चों। तो चलिए सबसे पहली बात देखो कैसे निकालना है। इसको निकालने के लिए बच्चा कई सारे तरीके होते हैं। अभी आप 2 की पावर n लगा लो, कितने ये 16 में से कितने ये बने 2 की पावर n, n is है नंबर ऑफ हेटेरोजाइगस। तो पहले बच्चों आप निकाल लो ये वाले कितने बनेंगे, 2 की पावर एक भी हेटेरोजाइगस नहीं है तो ये क्या लगाओगे, 1 लगाओगे, एक भी हेटेरोजाइगस नहीं है तो किसी की पावर 0 1 हो जाएगा। मतलब 16 में से बच्चा 1 कैसा होगा, capital R capital R small y small y। यहां लगाओगे बच्चों 2 की पावर n लगाओगे तो 2 की पावर कितने हेटेरोजाइगस, ए ये होमोजाइगस एक हेटेरोजाइगस, तो मतलब 16 में से बच्चों 2 वाले ये जीनोटाइप के होंगे। उसके बाद बच्चा यहां पर क्या करोगे, 2 की पावर 0 लगाओगे क्योंकि एक भी हेटेरोजाइगस नहीं है तो 1 होगा, तो 16 में से 1। अब उसके बाद यहां पर क्या लगाओगे बच्चा, 2 की पावर एक हेटेरोजाइगस से 1 लगाओगे, मतलब अब इसको कट करके बच्चा परसेंटेज नहीं निकाल सकते क्या, इसको अगर कट करोगे बच्चों एक डिवाइड बाई इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो अगर परसेंटेज निकालना है, और 100 को 16 से डिवाइड करोगे बच्चा 6.25 आएगा, और यहां पर क्या दिया है 12.25 दिया है। इसको 200 100 से मल्टीप्लाई कर दो परसेंटेज निकालना हो तो कितना आएगा बच्चों, सॉरी हाँ कितना आएगा 12.5, यहां भी आएगा 6.25, यहां आएगा 12.5%। तो मतलब पहला स्टेटमेंट गलत है। चलिए select the correct match for aneuploidy. Aneuploidy के लिए आपको क्या करना है, करेक्ट मैच चूज करना है बच्चों जल्दी से। नहीं बच्चा लैग नहीं हो रहा यार, इसका नाम ना लिया करिए।
चलिए सबसे पहले डाउन सिंड्रोम जो होता है वो बच्चों ट्राइसोमी होता है, और ट्राइसोमी में 2n+1 होता है और ये ऑटोसोम पे 21वें क्रोमोसोम पे होता है बच्चों। चलिए तो टोटल इसमें 47 क्रोमोसोम हो जाते हैं। यहां 2n-1 लिखा है, इसको गलत काट दो बच्चा। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, 2n-1 होता है, मतलब बच्चों 22 पेयर या 44 ऑटोसोम होता है और एक एक्स क्रोमोसोम होता है, दूसरा कुछ नहीं होता तो ओ लिख दिया। टोटल 45 क्रोमोसोम बच्चा। तो इसको लिखोगे 2n equal to क्या होता है, 46 माइनस 1 करोगे तो क्या आ जाएगा, 45 बच्चों, 45। तो ये वाला आंसर सही है। क्लाइनफेल्टर जो होता है बच्चों वहां पर क्या होता है, 44 क्रोमोसोम ऑटोसोम होते हैं, XXY हो जाता है। मतलब कहने का मतलब यह है टोटल यहां पर बच्चों, टोटल यहां पर 70 क्रोमोसोम हो गए और ये लिखा जाएगा 2n - 2n + 1 लिखा जाएगा। 2n is equal to होता है 46 बच्चों और एक क्रोमोसोम आपने बढ़ा दिया। चलिए क्लाइनफेल्टर ये भी गलत हो गया, तो अपना ऑप्शन क्या हुआ, सेकंड। चलिए बच्चों इनमें सबको आप सभी को किसकी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी को आप इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो कॉपर टी हो, चाहे कॉपर 7 हो, प्रोजेस्टासर्ट हो, LNG 20 हो। लेकिन देखिए यहां पर लिखा LNG 20 not used as emergency contraceptive, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ इनकरेक्ट हो जाएगा। फोर्थ वाला क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। Part 2, early Greek thinker thought. Early Greek thinker सोचते थे यूनिट ऑफ लाइफ जो है, लाइफ की इकाई जो है कॉल्ड, उसे क्या बोलते थे बच्चों, स्पोर बोला जाता था। Were transfer to different planet, वो किसी और प्लेनेट से आए और कई प्लेनेट पे गए, उसमें से एक अर्थ था और वहीं से लाइफ की शुरुआत हुई। इस थ्योरी को बच्चा बोला जाता है कॉस्मोजोइक थ्योरी या थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया बोला जाता है। तो यूनिट ऑफ लाइफ उन्होंने क्या माना, स्पोर को माना। इन्होंने झंझट ही खत्म कर दिया, इन्होंने सीधा कहा कि जो लाइफ है वो डिफरेंट प्लेनेट से आई है और स्पोर के फॉर्म में आई है बच्चों, ठीक है। Which of the following structure are formed in last developing fetus, मतलब लास्ट में बनता है डेवलपिंग फीटस में। बच्चों हार्ट का फॉर्मेशन जो होता है अज्जत, आपको यार पूरा कहीं ना कहीं पढ़ के जाना होगा, neet में पूरा याद करके जाना होगा, तो आप ब्लेम नहीं कर सकते कि एग्जाम्पल से ज्यादा है। मान लो एग्जाम्पल मॉड क्वेश्चन बन गया, ढेर सारे एग्जाम्पल आएंगे, फिर वहां क्या एक्सक्यूज आप देंगे, बात समझ रहे हैं ना। तो हर चीज के लिए तैयार रहिए आप। Which of the following structure form last में कौन बनता है? फर्स्ट मंथ में बच्चों क्या बन जाता है? हार्ट बन जाता है और सर्कुलेटरी सिस्टम फर्स्ट मंथ में बनकर तैयार हो जाता है। लिम्ब और हाथ पैर और डिजिट उसमें दूसरे महीने में बनता है बच्चा। External most of the organ या उसमें एक्सटर्नल जेनाइटिलिया ये थर्ड मंथ में बनता है बच्चा। आई लैसेस बनता है, आईलिड सेपरेट हो जाता है, वो 6 मंथ में होता है। तो सबसे लास्ट में क्या होता है? Eyelashes formation. Okay. In human which of the following cell number of chromosome is 23? बताइए इन चारों सेल में से किसमें क्रोमोसोम का नंबर 23 है? किसमें क्रोमोसोम का नंबर 23 है बाबू बता दीजिए। तो जो सर सर्टोली सेल 2n होता है तो इसमें 2n equal to 46 होगा। सर लेडिग सेल 2n होता है, 2n equal to 46 होता है। इन दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है बच्चा। ऊगोनिया जो होता है, अगर एक को बोले ऊगोनियम 2n equal to 46 होता है और ये जब ग्रोथ कर जाता तो इसी को बोलते हैं प्राइमरी ऊसाइट। तो अभी भी 2n equal to कितना होगा? 46 होगा। तो 2n equal to क्या होगा बच्चों? 46। लेकिन सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, जब बच्चा स्पर्मेटोगोनिया होता है वो ग्रोथ कर जाता है तो उसे बोलते हैं primary spermatocyte. Primary spermatocyte 2n equal to 46 होता है। इसमें मियोसिस फर्स्ट हो जाता है बच्चों, तो बन जाते हैं, क्या बन जाते हैं? 2n equal to 20, sorry meiosis first के बाद क्या हो जाएंगे? n हो जाएंगे। N equal to 43, n equal to 43 हो जाएंगे बच्चों। तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, यस। अच्छा स्पर्मेटिड का पूछ ले तो कितना क्रोमोसोम नंबर होगा? अरे यार क्या लिख रहा हूं मैं। स्पर्मेटिड का पूछ ले बच्चों तो कितना क्रोमोसोम नंबर होगा बताइए। स्पर्मेटिड का अगर पूछ ले, अब इसमें मियोसिस सेकेंड होता है, स्पर्मेटिड बनता है बच्चों, इसमें कितने क्रोमोसोम नंबर होंगे? 23। यस। चलिए 189, which is the 3 carbon containing compound? बताइए इनमें से किसमें 3 कार्बन है बच्चों, किसमें 3 कार्बन है जल्दी बताइए। डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, डैप जिसे हम पढ़ते हैं, याद करो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट किसका आइसोमर है? यह आइसोमर हो सकता है 3 फास्फोग्लिसरल्डिहाइड का बच्चों, बात समझ रहे हो कि नहीं? तो ये 3 कार्बन के होते हैं। Phosphoenol pyruvate, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, इसमें 3 कार्बन होते हैं, इसी से बनता है पायरुविक एसिड, और पायरुविक एसिड को ऑक्सीजन नहीं मिली तो बन गया लैक्टिक एसिड। तो इसमें भी 3 कार्बन, इसमें भी बच्चों 3 कार्बन, तो सब में कितने कार्बन हैं? 3 3 कार्बन है, all of the above. 190 ethylene जो होता है हेल्प करता है लीफ को या अपर सूट को रिमेन अबव the water, क्योंकि इंटरनोडल इलोंगेशन करा देता है, तो बच्चों ये या पेटियोल का इलोंगेशन तो अबव वाटर, वाटर के ऊपर चले जाते हैं जो डूबे हुए प्लांट होते हैं। और दूसरा पहला स्टेटमेंट सही है, मोर देन 100 जिब्रेलिन रिपोर्टेड देखा गया है ओनली फ्रॉम हायर प्लांट। यहां पर ओनली लिख के गलत कर दिया बच्चों, हायर प्लांट एंड क्या होना चाहिए था, फंजाई होना चाहिए था। तो पहला स्टेटमेंट सही और दूसरा गलत, first statement correct, second is incorrect बच्चों। Okay, fungi and plant. ICSI बच्चों, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। इसमें क्या किया जाता है, इंट्रा मतलब होता है अंदर, साइटोप्लाज्मिक स्पर्म को डायरेक्ट इंजेक्ट कर दिया जाता है ओवम के साइटोप्लाज्म में। अब बताओ बच्चों ये इन वीवो है कि इन विट्रो है? इन वीवो है कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होगा, बताइए। इन वीवो की कैटेगरी में रखेंगे कि इन विट्रो? इन वीवो क्यों बोल रहे हो यार? ये देखो सब लोग इन वीवो बोल रहे हो, मतलब यार इसको आप इन वीवो मतलब अपने नेचुरल इन्वायरमेंट में, मतलब फैलोपियन ट्यूब में आप इसको ले जाएंगे, स्पर्म को डायरेक्ट इंट्रोड्यूस करेंगे। ये लेबोरेटरी कंडीशन में एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, लेबोरेटरी में करा रहे हैं मतलब टेस्ट ट्यूब में कराओगे बच्चों तो इन विट्रो होगा, इन वीवो ही होगा। अच्छा चेक कर लो बच्चा, इन विट्रो होगा। एनसीईआरटी की एक लाइन देखना, लेबोरेटरी कंडीशन लिखा वहां पर। इसका जवाब दीजिए बच्चों। Which one of the following ex situ conservation? Ex situ conservation क्या है? एक्स सिटू कंजर्वेशन मतलब कोई चीज जहां है वहां से उसको हटाकर उसके नेचुरल एनवायरनमेंट से अलग उसको ग्रोथ करा रहे हैं बच्चों, तो इन सिटू एक्स सिटू होता है। जो जहां है वहीं कंजर्व कर दिया जाए इन सिटू कंजर्वेशन, बाहर किया जाए तो इन एक्स सिटू कंजर्वेशन बच्चा। यस, तो जूलॉजिकल पार्क आएगा, वाइल्ड लाइफ सफारी और बॉटेनिकल गार्डन आएगा बच्चों, बॉटेनिकल गार्डन आएगा। यस, ठीक है।
Which of the following statement correct for adipose tissue? Adipose tissue के लिए बच्चा करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? एडिपोज टिश्यू एक टाइप के कनेक्टिव टिश्यू होता है, कनेक्टिव में लूज कनेक्टिव टिश्यू होते हैं बच्चों, और इसमें adipocyte fat storing tissue होते हैं, इनमें फैट स्टोर होता है। तो सारे के सारे स्टेटमेंट क्या हैं? सही है। और जनरली स्किन के नीचे पाए जाते हैं बच्चों, beneath skin. Human immune system consist of, human immune system में क्या होता है, या तो पूरा का पूरा ऑर्गन होगा, लिम्फॉइड ऑर्गन जैसे टिश्यू हो गया बच्चा, लिम्फॉइड ऑर्गन में जैसे थाइमस हो गया, ये थाइमस हो गया, स्प्लीन, या तो टिश्यू होगा जैसे माल्ट हो गया, या तो बच्चा कुछ सेल होंगे जो लिम्फॉइड किसमें ह्यूमन इम्यून सिस्टम में आएंगे, जैसे ब्लड सेल में हो गए मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, या तो सॉल्युबल मॉलिक्यूल जैसे एंटीबॉडी। तो सब किसमें आएंगे, पूरा एक सिस्टम बनाएंगे जिसे बोलेंगे immune system. Immune system play important role in allergic reaction. Allergic reaction में इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि हमारा एलर्जी में क्या होता है, इम्यून सिस्टम कुछ ज्यादा ही रेस्पॉन्स देने लगता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर मतलब जब हमारा इम्यून सिस्टम अपनी ही बॉडी के सेल को मारने लगे। ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में बच्चा cell mediated immune response reject कर देता ऑर्गन को अगर बाहर से लगवाया गया बच्चों। चलो बच्चा 195 रिकॉम्बिनेशन बिटवीन, आप बताइए 195 recombination between homologous chromosome. Homologous chromosome के बीच में जो रिकॉम्बिनेशन होता है, एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल होता है बच्चों, हाँ इन बताइए तो बच्चा बताइए वो एंड होता है कहां, क्या होगा यहां? ये गलत हो गया, यहां पैकीटीन होना चाहिए था बच्चों, पैकीटीन के एंड में ये एंड होगा। ओके, डायकाइनेसिस रिप्रेजेंट करता है, जब डायकाइनेसिस फेज आ जाएगा बच्चों, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, इसका मतलब प्रोफेज फर्स्ट खत्म हो गया, अब मेटाफेज की तरफ जा रहे हैं। तो डायकाइनेसिस रिप्रेजेंट करता कि हमारा ट्रांजिशन प्रोफेज से किसमें हो रहा है, मेटाफेज में हो रहा है। तो पहला स्टेटमेंट गलत, दूसरा सही, पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट और दूसरा क्या है बच्चों, सही है। आंसर थर्ड होगा। ओके केमिस्ट्री लवर, हाँ आप ऐसे पेपर के लिए तैयार रहिए यार। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, स्टेटमेंट फर्स्ट, स्टेटमेंट सेकंड। बच्चा मैंने बोल दिया इन विट्रो होगा मतलब इन विट्रो होगा, बात मान लीजिए।
इसका जवाब दीजिए बच्चा। देखो यहां पर क्या है बच्चों, in S phase and G2 phase new DNA molecule बनता है। हाँ, न्यू डीएनए मॉलिक्यूल जो होता है बच्चों फॉर्म not distinct. अभी इसमें 46 के 46 क्रोमोसोम क्या हैं, not distinct, अलग अलग नहीं है, बट इंटरविंड, इंटरविंड मतलब उलझे हुए हैं। जब कंडेंसेशन होता है तो एक एक क्रोमोसोम निकलते हैं बच्चों, अपनी इंडिविजुअलिटी गेन करते हैं और सुलझ जाते हैं। अब देखिएगा बच्चों, इंटरफेज जो होता है लॉन्गेस्ट फेज होता है mitosis. Mitosis is a cell type of cell cycle, और एक सेल साइकिल माइटोसिस है जिसमें इंटरफेज लॉन्गेस्ट फेज होता है। तो क्या है, दोनों स्टेटमेंट सही है, both first and second statement सही है। जिनको बच्चा सी लग रहा था वो करेक्ट कर लेंगे, फोर्थ कर लेंगे बच्चों, फोर्थ कर लेंगे। Okay, scientist have identified, scientist ने देखा कि अबाउट फलाने लोकेशन, फलाने को आपको बताना है, लोकेशन पे वह सिंगल बेस डीएनए में डिफरेंस है अकर इन ह्यूमंस। बताइए सिंगल बेस में डिफरेंस है बच्चों, 1.4 मिलियन लोकेशन पे सिंगल। हम सब देखो 99% बच्चा, 99.9% क्या है बच्चों, हम सबका जेनेटिक मटेरियल ह्यूमंस का आपस में सेम होता है, सिर्फ 0.1% का डिफरेंस होता, वो 0.1% भी बहुत ज्यादा होता है बच्चा। बात समझ रहे हैं कि नहीं? तो उसमें से 4.1 लोकेशन पे केवल सिंगल बेस में डिफरेंस होता है बच्चों। तो यहां पर क्या हो जाएगा, इसको बोलते हैं SNPs, single nucleotide polymorphism. Yes, also credited for developing determine the amino acid sequence in protein. जिन्होंने डीएनए में नाइट्रोजनस बेस के सीक्वेंस को डेवलप किया था, रीडिंग कैसे, मतलब इधर से इधर कंप्यूटर में आप डीएनए डालिए, उधर सीक्वेंस लिख के आ जाएगा। उन्होंने ही अमीनो एसिड, जो प्रोटीन अमीनो एसिड का बना होता है, इधर से प्रोटीन डालिए, उधर से सीक्वेंस लिख के कंप्यूटर स्क्रीन पे आ जाएगा। क्या नाम है बच्चा बताइए? तो Frederick Sanger. Ribosome consist of structural RNA and about, बताइए आर राइबोसोम जो होता है वो किसका बना होता है? आरआरएनए, स्ट्रक्चरल आरएनए जिसे राइबोसोमल आरएनए बोल रहे हैं, और 80 डिफरेंट टाइप के बच्चों क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। 80 डिफरेंट टाइप के क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। यस, Alfred Hershey and Martha Chase experiment कब किया गया था? ट्रांसडक्शन एक्सपेरिमेंट किया गया था 1992 में, यह बताने के लिए कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है बच्चों। ओके, उम्मीद करते हैं बच्चों, उम्मीद करते हैं आपको सेशन समझ में आएगा। थोड़ा बहुत बहुत पेन में आपको पढ़ाया है तो बहुत ज्यादा तो इंटरेस्ट आपको नहीं लगा होगा, इंटरेस्टेड नहीं लगा होगा, लेकिन फिर भी हाँ ठीक है, आप अच्छे से पढ़िए, मुस्कुराते रहिए। ओके बच्चों, गुड नाइट।